Hello everyone, this is Ritu और स्वागत है आप सभी का सीटेट प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की सीरीज़ में। तो इस सीरीज़ में हम डिस्कस कर रहे हैं सोशल साइंस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को, जो कि दिसंबर 2021 में पूछे गए थे। तो इन इन क्वेश्चंस को हम डिस्कस कर रहे हैं विद एक्सप्लेनेशन। अगर आप इस सीरीज़ को फॉलो करते हैं तो डेफिनेटली अच्छा स्कोर आप पा सकेंगे। तो देख लेते हैं, ये एग्ज़ाम हुआ था 20 दिसंबर 2021 में, तो इसका सॉल्यूशन हम देखने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, एक शिक्षक ने कक्षा के कुछ छात्रों को सौरमंडल की छोटी मानव प्रतिकृति में बदल दिया है, यानी कि रेप्लिका में। एक तरह से कॉपी होती है किसी चीज़ की, कोई बड़ी चीज़ है उसको हम डायरेक्ट तो नहीं ला सकते, जैसे कि सौरमंडल को उठा करके तो नहीं ला सकते हम दिखाने के लिए या फिर समझाने के लिए, तो हम रेप्लिका का यूज़ करते हैं, उसी की तरह की एक चीज़ बना लेते हैं या फिर एग्जाम्पल उसका दे देते हैं, तो वो एक तरह से रेप्लिका कहलाती है। जैसे पृथ्वी की रेप्लिका क्या है, ग्लोब है, तो ग्लोब के थ्रू हम पृथ्वी को समझते हैं। इसी तरह से किसी चीज़ का भी डुप्लीकेट अगर हम बनाते हैं तो वो उसकी रेप्लिका कहलाती है। तो यदि श्याम, सुल्ताना और नैन्सी की लंबाई और वजन लगभग बराबर हैं तो वे प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। बेसिकली हमसे पूछा है इनके एग्जाम्पल के थ्रू कि कौन से ऐसे ग्रह हैं जिनकी लंबाई और वजन लगभग बराबर है। तो आप इसको एक तरह से मॉक टेस्ट की तरह करें, पहले खुद आंसर करें फिर मेरा आंसर देखें और फिर हम एक्सप्लेनेशन भी इसका देखेंगे। तो करेक्ट आंसर इसका देख लेते हैं। तो वीडियो को पॉज करके आप इसका आंसर कर सकते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन, मंगल, शुक्र और बुध। ये तीनों ऐसे प्लैनेट हैं जिनकी लंबाई और वजन लगभग बराबर है। इसके बारे में थोड़ी सी और जानकारी देख लेते हैं। जो प्लैनेट्स हैं उनके बारे में कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं जिनसे क्वेश्चंस आते हैं, जैसे कि शुक्र और यूरेनस जो हैं, वीनस और यूरेनस हैं, ये क्लॉकवाइज मूवमेंट करते हैं। आपको पता ही है सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं ग्रह, तो ये दोनों दक्षिणावर्त दिशा में घूमते हैं, यानी कि क्लॉकवाइज। क्लॉकवाइज को दक्षिणावर्त कहते हैं हिंदी में। इस तरह से, जिस तरह से घड़ी की सुइयां घूमती है ना, तो इस डायरेक्शन को, इस डायरेक्शन में घूमते हैं शुक्र और यूरेनस। इन दोनों को छोड़ करके बाकी सभी एंटी क्लॉकवाइज घूमते हैं इस तरह से। ये मतलब इस तरह से उल्टे घूमते हैं, इस तरह से एंटी क्लॉकवाइज इसको बोला जाता है। हिंदी में कहें तो वामावर्त। तो इसको आप अगर ध्यान कैसे रखेंगे, ध्यान रखेंगे कुछ इस तरह से। देखो ये घड़ी जो घूम रही है, घड़ी की जो सुइयां घूमती है, जिसको हम क्लॉकवाइज कहते हैं, ये किधर जा रही है, दक्षिण दिशा में जा रही है। दक्षिण नीचे होता है ना, साउथ, तो दक्षिण दिशा में जा रही है, तो इसलिए हम इसको क्या कह सकते हैं, दक्षिणावर्त। तो ध्यान रखेंगे इस हिसाब से। अब देखो ये पॉइंट आ गए जो कि हमने क्वेश्चन में देखे थे।
तो यहाँ पर ये बताया हुआ है कि लगभग समान लंबाई वाले जो ग्रह हैं वो हैं बुध, मंगल, शुक्र और पृथ्वी। तो पृथ्वी भी है इसमें, बाकी हमें ऑप्शंस में ये तीन दिए हुए थे। और इसके अलावा इन सभी, इन चारों ग्रह से जो लंबे हैं वो हैं नेपच्यून, यूरेनस, शनि और बृहस्पति। ये सभी सूर्य से छोटे हैं। तो ये जो सौरमंडल है हमारा, इसमें सबसे लंबा कौन है? सूर्य है। और सबसे छोटा कौन है? चंद्रमा है। तो ध्यान रखेंगे ये रेशो इनका लंबाई का। और ये मैं अगर बात करूँ, ये वाला क्वेश्चन जो था हमारा, ये कहाँ से लिया गया है? तो ये ज्योग्राफी क्लास सिक्स चैप्टर वन से लिया गया है और उसमें भी क्वेश्चंस के लास्ट में जो एक्टिविटीज़ दी होती है ना, वहाँ से लिया गया है। तो जो एक्टिविटीज़ दी होती हैं या फिर जो फैक्ट्स दिए होते हैं बुक के साइड में, आ, किसी ब्रैकेट में, कॉलम में, छोटे सी किसी शेप में दिए होते हैं, कुछ इस तरह के फैक्ट्स दिए होते हैं, क्या आप जानते हैं, तो उनको ज़रूर पढ़ें, उनसे ज़्यादातर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आप क्या करते हैं, थ्योरी थ्योरी पढ़ लेते हैं और साइड के जो फैक्ट्स होते हैं उनको छोड़ देते हैं और क्वेश्चन वहीं से आते हैं। तो ध्यान रखेंगे, आप चाहें तो इसको बुक में चेक कर सकते हैं कहाँ से आया है। तो क्लास सिक्स चैप्टर वन से आया है ये। और थोड़े से फैक्ट्स हैं जो कि जान लेते हैं इसके बारे में। बुध सूर्य के निकट का ग्रह है लेकिन फिर भी सबसे गर्म नहीं है, तो ध्यान रखेंगे इस चीज़ को, क्योंकि हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि पास में है सूर्य के तो सबसे गर्म होगा, लेकिन सबसे गर्म नहीं है। इसके अलावा शुक्र जो है पृथ्वी का जुड़वा माना जाता है। क्यों जुड़वा माना जाता है? क्योंकि साइज और शेप में ये पृथ्वी के जैसा है बिल्कुल। इसके अलावा अगस्त 2006 में प्लूटो को बौना ग्रह घोषित किया था किसने? अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ ने। क्यों घोषित किया था? क्योंकि ये दूसरे ग्रह की कक्षा को काटता था। जैसे बाकी जो प्लानिट हैं सूर्य के चारों ओर ऐसे ऐसे चक्कर लगा रहे हैं, लेकिन ये क्या करता था, ये दूसरे किसी ग्रह की ऐसे कक्षा को काटता था। तो इसीलिए क्या किया, इसको बौना ग्रह घोषित कर दिया। तो ये ग्रह की कैटेगरी से बाहर हो गया। पहले प्लानिट नाइन थे लेकिन अभी एट ही हैं। इसके अलावा छोटे मलबे की रिंग होती है बृहस्पति, शनि और यूरेनस के चारों ओर, जिसे कि हम वलय, रिंग्स या फिर छल्ले कहते हैं। ये छोटे मलबे होते हैं, मतलब हम कहेंगे तो छोटे-छोटे पत्थर के टुकड़े होते हैं, ये हम कह सकते हैं। और इन्हें शक्तिशाली दूरबीन की मदद से पृथ्वी से देखा जा सकता है। तो कैसे होते हैं ये एक बार देख लेते हैं। देखो यहाँ पर अगर आप तस्वीर देखें तो ये जो छल्ले आप देख रहे हैं इसी को कहते हैं, वो पूछा जाता है ना कि कौन-कौन से प्लैनेट्स के चारों ओर छल्ले होते हैं, तो ये तीन प्लैनेट्स हैं आपके, बृहस्पति, शनि और यूरेनस। बाकी इनका सीक्वेंस भी आपको याद रखना चाहिए प्लैनेट्स का, और इजीली याद हो जाता है वैसे ये।
नेक्स्ट क्वेश्चन है सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन, इसके बारे में स्टेटमेंट्स दी हुई हैं दो, बताना है कौन सी सही है और कौन सी गलत है। एक स्टेटमेंट है यह ग्लोब पर दिन को रात से विभाजित करता है, दूसरी है यह अक्ष के साथ मेल खाता है। इसका सही उत्तर देख लेते हैं। सही उत्तर इसका हो जाएगा option number one, A is true and B is false, यानी कि पहली जो स्टेटमेंट है वो हमारी सही है और बी हमारी गलत है। क्यों गलत है बी, चलो इसको भी देख लेते हैं। यहाँ पर अगर हम देखें, सबसे पहला क्या दिया हुआ था पॉइंट कि जो प्रदीप्ति वृत्त है वो दिन और रात को विभाजित करता है, तो बिल्कुल सही बात है। मान लो ये हमारी पृथ्वी है, पृथ्वी अक्ष पर इतनी तेईस डिग्री झुकी हुई है, ये देख रहे हैं आप, जो ये झुकी हुई पृथ्वी है, अब इसके सामने ऐसे सूर्य आ जाता है तो सूर्य की किरणें इसके सामने वाले हिस्से पे ही पड़ेंगी, तो ये जो सामने वाला हिस्सा है यहाँ पर दिन होगा और ये वाला जो हिस्सा है इधर यहाँ पर होगी रात। तो ये जो बीच की लाइन है इसी को हम कहते हैं क्या, प्रदीप्ति वृत्त, और इसी वजह से कहा जाता है कि ये दिन रात को विभाजित करता है। अब बात ये आती है कि क्या ये अक्ष से मेल खाता है, तो आप अगर यहाँ पर देखें तो क्या आपको दिख रहा है ये अक्ष से मेल खा रहा है? और इसका एक रीज़न है, ये क्यों मेल, मेल नहीं खा रहा, क्योंकि पृथ्वी झुकी हुई है साढ़े तेईस डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री, डिग्री पृथ्वी के झुके होने के कारण ये अक्ष से मेल नहीं खा रहा। तो चाहे आपसे किसी भी तरह से घुमा करके क्वेश्चन पूछ लिया जाए, आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। और इस तरह के क्वेश्चन आप थोड़ा सा अपने माइंड से भी दे सकते हैं। अ, अगर आपको एग्जैक्ट नहीं पता होता है ना, तो आप अपने माइंड से भी इसको देख सक दे, अ, बना सकते हैं। तो इसमें हमारा जो ऑप्शन नंबर वन है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, अक्ष के साथ ये मेल नहीं खाता है। तो पृथ्वी को बनाकर भी आप इसको देख सकते थे कि किस तरह से यहाँ पर प्रकाश पड़ रहा है पृथ्वी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, अटलांटिक ओशन से रिलेटेड है ये। इसमें कथन हमसे पूछे गए हैं, कौन सा कथन अटलांटिक ओशन के बारे में सही है। तो इसमें डायरेक्ट आंसर देख लेते हैं। ऑप्शन नंबर थ्री इसमें सही हो जाएगा। Its coast line is highly indented and irregular, इसकी तटरेखा अत्यधिक दंतुरित और अनियमित है। इसके बारे में और चीज़ें देख लेते हैं। देखो ये जो पॉइंट है ना, पहले इसको क्लियर कर लेते हैं। ये जो अटलांटिक ओशन है ना आपका, ये है आपका यहाँ पर जो आप मैप देख रहे हैं कुछ इस तरह का शेप ये बनाता है। इसको एस आकृति कहा जाता है एक तरह से, कि एस आकृति का जो महासागर है वो कौन सा है, तो वो है अटलांटिक। तो इसका जो है तटरेखा देखो कुछ इस तरह की है, ये क्या है, ऊबड़ खाबड़ सी है, मतलब कि ये इक्वल नहीं है इसकी जो शेप है, क्योंकि ज़मीन इसके पास कुछ इस तरह की है, तो इसका जो महासागर जो है, महासागर की तटरेखा भी कुछ इस तरह की बन जाती है, तो ध्यान रखेंगे। और इसके बारे में और भी फैक्ट्स हैं कि ये दुनिया का दूसरे सबसे बड़ा महासागर है, अंग्रेजी के ऐसा आकार का है, ये भी हमने देख लिया। और इसके पश्चिमी भाग में उत्तर और दक्षिण अमेरिका है, इधर उत्तर है और दक्षिण अमेरिका, और इधर के साइड क्या है, यूरोप और अफ्रीका। यहाँ पर फिर से देख सकते हैं आप, ऊपर यूरोप है, नीचे अफ्रीका है यहाँ, और इधर अमेरिका है। तो तटरेखा इसकी इंडेंटेड यानी दंतुरित है, कुछ इस तरह की बनी हुई है ना, तो इसलिए इसे दंतुरित कहते हैं, कुछ इस तरह की है ना। तो और इसके अलावा इसी वजह से क्या है, ये प्राकृतिक पोताश्रों और पत्तनों के लिए आदर्श है। जैसे जो आपकी बोट हैं या फिर जहाज़ हैं उनके लिए, या फिर पोर्ट जो होते हैं, बंदरगाह, जहाँ से माल उतारा और चढ़ाया जाता है, लोडिंग अनलोडिंग होती है जहाँ पर, उसके लिए आदर्श है एक तरह से। और इसी वजह से वाणिज्य की दृष्टि से सबसे व्यस्त महासागर है, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा ऑप्शंस मिलते हैं ये आ, माल को उतारने और चढ़ाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रिलेटेड है हमारा मानचित्र से, और मानचित्र में उपयोग किए जाने वाले पारंपरिक प्रतीक यानी कि कन्वेंशनल सिंबल से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। पूछा गया कि क्या है ये, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, प्रतीक जिन पर उनके उपयोग के संबंध में एक अंतर्राष्ट्रीय समझौता है, symbols on which there an international agreement regarding their use. तो ये इंटरनेशनल एग्रीमेंट है क्या, अंतर्राष्ट्रीय समझौता क्या है, इसको समझ लेते हैं। देखो, अगर मैं बात करूं कि मानचित्र पर मुझे कोई चीज़ दिखानी है, मुझे मानचित्र पर बताना है किसी को कि हॉस्पिटल कहाँ पर है, या फिर नदी कहाँ पर है, या फिर रोड कहाँ पर है, तो क्या मैं उनको बना पाऊँगी? एग्जैक्ट उनकी जो इमेज है क्या मैं वो ड्रॉ कर पाऊँगी? तो अगर मैं नहीं कर पाऊँगी तो मेरे पास एक ऑप्शन है, क्या है, कन्वेंशनल सिंबल का, जिससे मैं वो चीज़ें दर्शा सकती हूँ। इसके अलावा अगर मैं मान लो अपने मन से ही कोई भी सिंबल बना दूँ, तो क्या मेरा बनाया हुआ सिंबल कोई दूसरा इंसान पढ़ पाएगा? तो बिल्कुल नहीं। तो ये सभी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के लिए क्या चीज़ हम बनाते हैं, कन्वेंशनल सिंबल। तो ये मानचित्र पर बनाए बनाए जाते हैं। बेसिकली मान लो कि हमें भवन, सड़क या कोई भी चीज़ दिखानी है, तो हम क्योंकि उनकी रियल एक्चुअल शेप तो नहीं बना सकते, और इस वजह से क्या है, हम इन सिंबल्स का यूज़ करते हैं, और इसी इसी वजह से हम इनको कई तरह से दर्शा सकते हैं। जैसे अक्षरों से दर्शा सकते हैं हम, इसके अलावा हम रंगों से दर्शा सकते हैं, अलग अलग रंगों से, शेड्स से दिखा सकते हैं, चित्रों से दिखा सकते हैं, या फिर रेखाओं का यूज़ करके हम इनको दिखा सकते हैं। तो इन प्रतीकों के उपयोग से मानचित्र आसानी से बनाए जा सकते हैं और पढ़ने में भी आसान होते हैं। इसके अलावा ये एक यूनिवर्सल लैंग्वेज होती है। यूनिवर्सल का मतलब होता है कि वर्ल्ड में कहीं भी आप उस चीज़ को दिखा दो, वो अंडरस्टैंडेबल हो, मतलब कि लोग उसको समझ सकें।
मैंने अगर कोई चीज़ बनाई है, मैंने कोई सिंबल बनाया है ये वाला इसमें से, तो अगर मैं किसी और देश में जाऊंगी, यूएसए में अगर उसको दिखाऊंगी तो वो लोग उसको वही समझेंगे, ना कि कुछ और समझेंगे। अगर मैं नदी बना रही हूँ तो वो उसको नदी ही माना जाएगा, ना कि उसको सड़क माना जाएगा। तो यही होते हैं कन्वेंशनल सिंबल्स, जो कि ऐसी भाषा है जो कि सर्व मतलब कि सार्वजनिक है, सार्वभौमिक है, सॉरी सार्वभौमिक भाषा है जिसको कि हर कोई समझ सके। तो जिसे सभी समझ सकते हैं ये एक कहलाती है सार्वभौमिक भाषा, यूनिवर्सल लैंग्वेज। तो किसी ना किसी उद्देश्य के लिए विभिन्न रंगों का उपयोग इसमें किया जाता है। जैसे कि हम एग्जाम्पल लें, अगर हमें वाटर बॉडीज़ दिखानी है, जल निकायों को दिखाना है, तो हम नीले रंग का यूज़ करते हैं पानी को दिखाने के लिए। आपने भी देखा होगा मैप पर कि ब्लू कलर से अगर कोई लाइन खिंची हुई है तो वो नदी है, और इस तरह से कोई शेप बना दी है ब्लू कलर में तो मतलब वो झील हो हो जाती है, या फिर तालाब दिखाते हैं तो कुछ इस तरह से दिखाते हैं। इसके अलावा अगर हमें पहाड़ दिखाना है तो हम ब्राउन कलर से दिखाते हैं माउंटेन्स को, प्लेटू हम दिखाते हैं येलो कलर से, और ग्रीन हम यूज़ करते हैं प्लेन्स के लिए, मैदानों के लिए, या फिर पेड़ों के लिए हम यूज़ करते हैं ग्रीन कलर का। तो इस तरह से हम इन सिंबल्स को दर्शाते हैं। और एक बार चलो देख लेते हैं किस तरह से ये बने होते हैं। तो देखो कुछ इस तरह के सिंबल्स होते हैं। ऐसा ज़रूरी नहीं कि इसमें आ, हम इमेज ही बनाएंगे या फिर लाइनें खींचेंगे, इसमें हम लिख भी सकते हैं। जैसे कि पोस्ट ऑफिस अगर हमें दिखाना है तो हम पी ओ करके दिखा सकते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि शॉर्ट में हमें इनको रिप्रेजेंट करना है किसी भी चीज़ को। अब देखो ये हमने इतना बड़ा मानचित्र बना दिया इतनी छोटी सी जगह में, तो हमने कितनी सारी चीज़ें इसमें शामिल कर दी। हमने नदी भी इसमें शामिल कर दी, हमने इसमें रोड भी शामिल कर दी, इसमें हमने रेलवे लाइन भी इंक्लूड कर दी। तो अब ये जो मानचित्र मैं अगर कहीं पर भी दिखा लेकर के जाऊंगी, दुनिया में कोई भी इसको समझ लेगा कि हाँ ये वाली चीज़ जो है ये ये कहलाती है, ये पेड़ है, ये सड़क है, ये रेलवे लाइन है। तो इस तरह से ये क्या होता है, ये मंदिर है। तो इस लैंग्वेज को हर कोई समझ सकता है, इसीलिए इसको कहते हैं अ यूनिवर्सल लैंग्वेज। उम्मीद है ये टॉपिक क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ये क्वेश्चन रिलेटेड है हाई टाइड से। हाई टाइड्स को हिंदी में हम कहते हैं उच्च ज्वार। तो इस स्टेटमेंट दी हुई है, कौन सी स्टेटमेंट सही है ये बताएंगे। तो इसमें सही आंसर देख लेते हैं। इसमें ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट हो जाएगा, A is true B is false. तो ए ट्रू है और बी फॉल्स है। क्यों ट्रू है और क्यों फॉल्स है इसको समझ लेते हैं।
देखो अगर ज्वार भाटे की बात करें तो समुद्र में जो लहरें हैं ना, जो ऊपर उठती हैं और नीचे जाती हैं, उस वो जो तरंगें उठती और नीचे जाती हैं उसको हम कहते हैं क्या, ज्वार भाटा। जो तरंगें ऊपर उठती हैं उसको कहते हैं ज्वार, और जब वो नीचे जाती हैं उसको हम कहते हैं क्या, भाटा। तो इसमें देखो ये क्यों होते हैं, इसका एक रीज़न है। चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण बल के प्रभाव में पृथ्वी का जल चंद्रमा के निकट आ जाता है, तो उच्च ज्वार का ये कारण बनते हैं, क्योंकि गुरुत्वाकर्षण क्या है, पानी को खींचता है। तो क्योंकि चंद्रमा के के पास है ये, तो क्या है, पानी खींचता है, तो इसी वजह से वो क्या है, तरंगे ऊपर उठती हैं। और ये घटनाएं कब होती हैं, पूर्णिमा और अमावस्या के दिनों के दौरान होती हैं। और सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी एक ही सीध में आ जाते हैं, एक ही पंक्ति में आ जाते हैं। कुछ ऐसी सिचुएशन होती है, सूर्य, चंद्रमा, पृथ्वी, या तो फिर ऐसी सिचुएशन होगी सूर्य, पृथ्वी, चंद्रमा। तो इस तरह से ये एक ही सीध में होंगे। तो इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं वृत्त ज्वार भाटा, यानी कि जो हाई टाइड्स के बारे में अभी हमने देखा था, हाई टाइड्स बोलते हैं इसको। तो ऊंचे ज्वार उठते हैं, यानी कि जो लहरें हैं काफ़ी ऊंचाई तक इसमें जाती हैं। तो ध्यान रखेंगे इसको हम वृहत ज्वार, यानी इंग्लिश में कहें तो स्प्रिंग टाइड्स भी कहते हैं। इसके अलावा हम इसको हाई टाइड्स भी कहते हैं। अब हम देख लेते हैं लघु ज्वार भाटा। लघु ज्वार भाटा कब आता है, जब चंद्रमा अपनी पहली और आखिरी चतुर्थांश में होता है, तो उस सूर्य और चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण बल विपरीत दिशाओं से महासागरीय जल पर पड़ता है, परिणाम स्वरूप निम्न ज्वार भाटा आता है। एक तरह से हम कह सकते हैं कि ये जो है कुछ ऐसी इनकी रहती है पोजीशन, सूर्य यहाँ पर होता है, पृथ्वी यहाँ पर और चंद्रमा यहाँ पर। ये जो पोजीशन है ना, इसी को कहा गया है क्या, लास्ट क्वार्टर में ये होता है अपने। तो इस तरह की कुछ इनकी पोजीशन होती है। अब ज्वार के लाभ देख लेते हैं। जब ये ज्वार भाटा आते हैं इनका फ़र्क क्या पड़ता है, तो देखो ये नौ संचालन में मदद करते हैं, नेविगेशन में, यानी कि ये एक तरह से नौ संचालन में मदद करते हैं हमारी। इसके अलावा वे तटों के करीब जल स्तर बढ़ाते हैं, तटों पर जल स्तर बढ़ जाएगा, जल ऊंचाई पर आ जाएगा। इससे जहाज़ों को बंदरगाह पर चढ़ पहुंचने में, मतलब आसानी से पहुंचने में मदद मिलती है। इसके अलावा जल मछली पकड़ने में मदद करते हैं, क्योंकि देखो जब पानी तेज़ी से किनारों पर जाएगा और देखो जब किनारों पर पानी जाएगा और फिर फिर किनारों से वापस जाएगा तो वहाँ पर क्या होगा, ये मछली किनारों पर ही आ जाएंगी, तो मछली पकड़ने में ये मदद करते हैं। इसके अलावा बिजली पैदा करने में सहायक होते हैं। तो ज्वारीय बिजली संयंत्र यानी टाइडल पावर प्लांट आपको दिख जाएंगे ऐसी जगहों पर जहाँ पर ज्वार भाटा आता है। तो ध्यान रखेंगे। अब क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, एक बार देख लेते हैं।
देखो यहाँ पर क्या दिया था सेकंड स्टेटमेंट में, ये इसलिए रॉन्ग है क्योंकि मछलियों के समस-, मछुआरों के लिए समस्या पैदा नहीं होती, बल्कि उनका काम ईजी हो जाता है। मछलियाँ आसानी से पकड़ सकते हैं, किनारों के पास आ जाती हैं, तो किनारों से दूर नहीं बल्कि पास आती हैं ये, तो इसीलिए हमारा सेकंड स्टेटमेंट गलत है। पहला सही है क्योंकि जल स्तर बढ़ जाता है और बंदरगाह पर पहुंच जाते हैं जहाज़ आसानी से। तो अभी ये क्वेश्चन आपको ईजी लग रहा होगा समझने के बाद। तो ऐसे ही सभी क्वेश्चंस आपको ईजी लगेंगे। ये सीरीज़ रेगुलर फॉलो करें और रेगुलर देखें, सब्सक्राइब कर लें चैनल को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे कि और लोग भी इसका फ़ायदा उठा सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन है एयर प्रेशर के बारे में, यानी वायु दाब के बारे में। इसका आ, हमें करेक्ट ऑप्शन बताना है, कौन सा करेक्ट ऑप्शन रहेगा वायु दाब के बारे में। तो इसका डायरेक्ट आंसर देख लेते हैं जो कि है ऑप्शन नंबर फोर, कम दबाव बादल आसमान से जुड़ा है, यानी कि क्लाउडी जो स्काई होता है, बादलों वाला जो आसमान होता है। इसके अलावा जो गीला मौसम है, वेट वेदर जो होता है, ये उच्च दबाव साफ और धूप वाले आसमान से जुड़ा है। इसको समझ लेते हैं डिटेल में। देखो जो हवा होती है ना, वो हमारे शरीर पर बहुत दबाव डालती है जो कि हम महसूस नहीं कर पाते हैं। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि जो वायु दाब है हमें सभी दिशाओं से हमारे शरीर पर दबाव डालता है। तो वायु दाब जो है पृथ्वी की सतह पर हवा के भार द्वारा लगाए गए दबाव के रूप में जाना जाता है। तो समुद्र तल पर दबाव वायु दाब सबसे अधिक होता है। अगर आपसे पूछा जाए कि वायु दाब कहाँ पर सबसे ज़्यादा होता है, ये पूछा जा सकता है, तो समुद्र तल पर ज़्यादा होता है। ये सी लेवल होता है ना, जैसे मान लो ये यहाँ पर पर्वत है और समुद्र का पानी यहाँ तक आ रहा है, तो जहाँ तक ये समुद्र का पानी आ रहा है ना, तो इसको हम कहते हैं सी लेवल। तो सी लेवल पर वायुदाब सबसे ज़्यादा होता है और ऊंचाई के साथ ही घटता है। जैसे जैसे वायु ऊपर जाएगी तो वायुदाब क्या होगा, घटेगा। तो जैसे हम ऊपर जाते हैं वायुदाब नीचे आ जाता है और क्षैतिज रूप से वायु दाब का वितरण तापमान से प्रभावित होता है। हम कह सकते हैं कि ये जो एयर पर प्रेशर होता है ना, ये टेम्परेचर से इफेक्ट इन्फ्लुएंस होता है। तो जिन क्षेत्रों में तापमान अधिक होता है वहाँ की हवा गर्म होकर ऊपर उठती है। तो होता क्या है, देखो उस जगह की जो वायु होगी वो तो ऊपर उठ जाएगी, जहाँ का मतलब गर्मी होगी जहाँ पर, मान लो हमारे यहाँ का नॉर्थ इंडिया का एग्जाम्पल ले लेते हैं। नॉर्थ इंडिया में जो जून का महीना है, जब ये मानसून का महीना होता है उस टाइम का एग्जाम्पल ले लो, तो गर्मी बहुत ज़्यादा रहती है, अपनी चरम सीमा पर रहती है, हम ये कह सकते हैं। तो वहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर नॉर्थ इंडिया में तो जब गर्मी बहुत ज़्यादा रहती है तो हवा क्या होगी, गर्म हो जाएगी, गर्म होकर के ऊपर उठेगी, तो वो क्या बनाती है, निम्न दाब का क्षेत्र बनाती है, निम्न दाब का क्षेत्र बनाती है। तो अब निम्न दाब का क्षेत्र क्या हो गया, वहाँ पर खाली हो गया, वायु वहाँ से हट गई, निम्न दाब क्षेत्र बन गया। तो अब यहाँ पर क्या होगा, बादल युक्त आकाश होगा, आर्द्र मौसम से जुड़ा होगा। उस टाइम पर मानसून आते हैं क्योंकि यहाँ पर क्या होगा, फिर और हवा आ जाएगी, जो ठंडी हवाएं हैं वो इधर की तरफ चलेंगी क्योंकि जगह खाली हो गई, हवा तो हट गई यहाँ से। तो ये समुद्र से हवाएं जो आती हैं समुद्र की तरफ से आती हैं। मानसून आप, आपको पता होगा दक्षिण पश्चिम जो मानसून है, खैर डिटेल में नहीं जाते, अभी समझ नहीं पाएंगे आप। तो ये समुद्र की तरफ से हवाएं चलती हैं तो वो हवाएं अपने साथ नमी लाती हैं। तो वहाँ पर जो है ये हमारे यहाँ पर बादल युक्त मौसम होता है, इसीलिए कहा जाता है कि जहाँ पर लो प्रेशर बना होता है ना तो वहाँ पर क्या होता है, क्लाउडी स्काईज होते हैं। और जहाँ पर कम टेम्परेचर होगा वहाँ पर हवा ठंडी होगी। सर्दियों का मौसम ले लो, जैसे कि टेम्परेचर कम है, सर्दी है तो हवा ठंडी होती है, तो ठंडी हवा जो होती है ये भारी होती है। तो भारी वायु निमज्जित होकर ये उच्च दाब क्षेत्र बनाती है, इसीलिए हाई प्रेशर कहा जाता है जहाँ पर ठंड होती है। तो उच्च दाब स्पष्ट और धूप वाले आसमान से जुड़ा है, तो साफ आसमान दिखेगा आपको, कोई बादल वादल नहीं दिखेंगे, यानी कि सर्दी वाले मौसम में कम ही बारिश होती है, आपने देखा होगा। तो वायु हमेशा उच्च दाब वाले क्षेत्रों से निम्न दाब वाले क्षेत्रों की ओर चलती है, तो इसी वजह से मानसून आते हैं यहाँ पर नॉर्थ इंडिया में जो मानसून आता है। तो डिटेल में समझेंगे जब मानसून का चैप्टर आएगा तो। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है अमेजन बेसिन में पाए जाने वाले, नेक्स्ट क्वेश्चन है अमेजन बेसिन में पाए जाने वाले ब्रोमेलियाड जो है वो क्या है? तो बेसिन में लोगों का मुख्य भोजन है ये, कीड़ों की एक प्रजाति है, पौधे जो पत्तों में पानी जमा करते हैं वो हैं, या फिर खड़ी छत, खड़ी तिरछी छत वाले मकान हैं। तो क्या चीज़ है ब्रोमेलियाड्स, ये बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड। ये एक प्रकार के पौधे हैं जो अपने पत्तों में पानी जमा करते हैं, तो थर्ड ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है stacks are an erosional feature of which of the following. Stack निम्नलिखित में से किसकी अपरदनात्मक विशेषता है, यानी कि किसकी वजह से ये स्टैक्स का निर्माण होता है, ये बताना है। तो देखो जो अगर आप तैयारी कर रहे हैं सोशल साइंस या फिर साइंस की, तो बेसिक से मैंने क्लासेस स्टार्ट की हुई हैं, तो वहाँ से भी आप देख सकते हैं। साथ साथ ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को करें तो एक बेहतर तैयारी आपकी हो जाएगी। हंड्रेड परसेंट आपका एग्ज़ाम अच्छे मार्क्स से क्लियर होगा, सिर्फ पासिंग मार्क्स ही नहीं बल्कि अच्छा स्कोर आप पाएंगे। तो इसका आंसर बताएंगे कि किसकी अपरदनात्मक विशेषता है, हवा की, ग्लेशियर की, समुद्री लहरों की या फिर नदी की। सही उत्तर इसका होगा समुद्री लहर, सी वेव्स। तो सी वेव्स के कारण स्टैक का निर्माण होता है। देख लेते हैं किस तरह के होते हैं ये।
तो स्टेक्स जो होते हैं कुछ इस तरह से दीवार जैसी संरचना ये बन जाती है लहरों की वजह से। बार बार देखो चट्टान तक को भी ये लहरें अलग अलग आकृतियों में बांट देती हैं, क्योंकि काफ़ी पावरफुल होती हैं ये लहरें समुद्र की जो होती हैं, तो ये जगह बना देती हैं बीच में। देखो बाकी आकृतियों के बारे में देख लेते हैं। एक होता है सी क्लिफ। सी क्लिफ होता है जो समुद्र के किनारे की जो ज़मीन होती है ना, ये जो ऊपर उठी होती है, ये जो ऊंची जो ज़मीन है, इसको हम कहते हैं सी क्लिफ। इसके अलावा ये कहलाता है सी आर्क। कोई चट्टान है उसके बीच में इस तरह से जगह बन गई है तो ये सी आर्क कहलाएगा। इसके अलावा कोई गुफा जैसी संरचना बन गई है पत्थर के चट्टान के बीच में, तो इसको हम कहेंगे सी केव, गुफाएं। तो समुद्री गुफाएं इसको हम कहते हैं। तो ध्यान रखेंगे ये सभी आकृतियां हैं जो कि समुद्री लहरों के द्वारा बनाई जाती हैं, बन जाती हैं ऑटोमेटिकली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुनामी लहरों के बारे में कथन दिए हुए हैं, बताना है कौन सा इसमें सही होगा। तो पहला कथन है, ज्वालामुखी विस्फोट से कभी भी सुनामी लहरों का निर्माण नहीं हो सकता। दूसरा है, आने वाली आने वाली सुनामी का पहला संकेत तटीय क्षेत्र से पानी की तेजी से निकासी है, जिसके बाद विनाशकारी लहरें आती हैं। तो इसका सही आंसर देख लेते हैं, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड। तो ए गलत है, दूसरा जो स्टेटमेंट है वो सही है। क्यों सही है देख लेते हैं। देखो सुनामी लहरें जो आती हैं उनके पीछे कई कारण हो सकते हैं। वैसे जो मुख्य कारण माना जाता है वो भूकंप का माना जाता है, भूकंप इसका मुख्य कारण हो सकता है, यानी अर्थक्वेक। इसके अलावा ये और चीज़ और घटनाओं की वजह से भी आ सकती हैं, जैसे कि ज़मीन अगर धंस गई है की वजह से, ज्वालामुखी फटने की वजह से आ जाती आ सकती है, क्योंकि ज्वालामुखी जब फटता है ना तो बहुत ज़्यादा कंपन होता है धरती में। किसी तरह का विस्फोट अगर हो, या फिर कभी-कभी जो मीटियोराइट्स होते हैं, जो उल्कापिंड होते हैं, वो आते हैं ना धरती की तरफ, वो वैसे तो बीच में जल जाते हैं मध्यमंडल में ही, लेकिन कभी-कभी अगर धरती पर आ जाते हैं तो उनकी वजह से भी कभी-कभी ये सुनामी लहरें आ सकती हैं। अगर वो मान लो समुद्र में गिर गई तो आ सकता है। इसके अलावा ये एक सुनामी आई थी 2004 में, दिसंबर 2004 में बहुत ही भयंकर सुनामी आई थी जिसने काफ़ी विनाश किया था और इसमें बहुत से नुकसान भी हुए थे, जागरूकता की कमी थी उस वक्त लोगों के अंदर। और सुनामी का पहला संकेत क्या होता है? सुनामी का संकेत मतलब कि सुनामी आने वाली है, इसका संकेत कैसे मिलता है? तो तटीय क्षेत्र से जल से जल में तेज़ी में कमी आ जाती है, मतलब जल में तेज़ी से कमी आ जाती है, एक तरह से कम हो जाएगा तटीय क्षेत्रों का जल। लेकिन फिर क्या होगा, फिर एकदम से बहुत ऊंची तरंगे उठेंगी, विनाशकारी तरंगे उठेंगी, तो अपने आसपास की जो भी चीज़ें होंगी उसको वो विनाश कर देंगी उसका। तो ये इसका संकेत होता, होता है।
ध्यान रखेंगे। तो अभी क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। उम्मीद है कि अभी आप इस क्वेश्चन को कर पाएंगे। तो दूसरी स्टेटमेंट हमारी सही थी, बिल्कुल सही है ये। और यहाँ पर क्या दिया है, ज्वालामुखी विस्फोट से सुनामी लहरें नहीं आती, तो ये गलत है क्योंकि इससे आ सकती है सुनामी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ये लेयर ऑफ एटमॉस्फेयर से लिया गया है, वायुमंडल की परतों से है। वायुमंडल की पांच परतें होती हैं। तो इसमें अक्सर ये क्वेश्चन पूछा जाता है, उसकी कुछ पहचान दे दी जाती है और पूछा जाता है कि ये कौन सी परत है। तो इसमें भी कुछ ऐसा ही है, बताना है कि कौन सी परत के बारे में ये स्टेटमेंट दी गई है कि इसमें ऊंचाई से बढ़ने ऊंचाई बढ़ने पर तापमान बढ़ जाता है, तेज़ी से बढ़ता है और ये रेडियो प्रसारण में मदद करती है। तो ये परत है हमारी, ये जो लेयर है ये है थर्मोस्फेयर, इसको हम बाह्य वायुमंडल भी कहते हैं। तो ये थर्ड ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। इसके बारे में देख सकते हैं आप, देखो यहाँ पर थर्मोस्फेयर में बढ़ती ऊंचाई के साथ तापमान बहुत तेज़ी से बढ़ता है और आयन मंडल भी इसी का एक भाग है और 80 से 400 किलोमीटर के बीच ये फैला हुआ है। इसकी अगर लंबाई की बात करें तो, और रेडियो प्रसारण में इसमें मदद मिलती है। इसके अलावा मध्य मंडल है जो बिल्कुल बीच की लेयर है, ये तीसरी परत है, समताप मंडल के ऊपर है, 80 किलोमीटर की ऊंचाई तक फैला है। अंतरिक्ष से प्रवेश करने पर इस परत में उल्कापिंड जल जाते हैं, जो कि मैंने अभी बताया था। तो यहाँ पर आप लेयर्स को सीक्वेंस से देख सकते हैं। सबसे पहली जो लेयर है वो है ट्रोपोस्फेयर यानी क्षोभ मंडल, स्ट्रेटोस्फेयर यानी समताप मंडल, मीसोस्फेयर यानी मध्य मंडल, थर्मोस्फेयर, एक्सोस्फेयर। इसमें आपसे एक तो टेम्परेचर के बारे में पूछा जा सकता है, एक ये पूछा जा सकता है कि किस लेयर में कौन सी एक्टिविटी होती है। तो मैंने ये सभी लेयर्स यहाँ पर ले ली हैं, आप यहाँ से डिटेल्स इनकी पढ़ सकते हैं या फिर आप चैप्टर भी पढ़ सकते हैं ये वाला।
सतत विकास के सिद्धांतों में शामिल किया जाना चाहिए। Which among the following should be incorporated in the principles of sustainable development. तो इसका आंसर आपको बताना है। बेसिकली स्टेटमेंट्स दी हुई हैं चार, और कौन सी जो स्टेटमेंट्स हैं सतत विकास के सिद्धांतों में शामिल हैं वो बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर देख लेते हैं। इसका option number four correct answer हो जाएगा, जिसमें कि है ए, बी और डी। ए, बी और डी जो हैं ये स्टेटमेंट हमारी किस में शामिल है, सतत विकास के सिद्धांतों में। तो आइए इसके बारे में और देख लेते हैं।
देखो, सतत पोषणीय विकास के कुछ सिद्धांत हैं, some principles of sustainable development. Development मतलब कि ये एक तरह से हम कह सकते हैं कि लक्ष्य रखा गया है कि मतलब डेवलपमेंट के लिए, डेवलपमेंट के लिए तो इसके कुछ सिद्धांत हैं जो कि हमें उनका पालन करना चाहिए। तो देखो, पहला है जीवन के सभी रूपों का आदर और देखभाल, respect and care for all forms of life. मानव जीवन की गुणवत्ता को बढ़ाना, improve the quality of human life. पृथ्वी की जीवन शक्ति और विविधता का संरक्षण करना, conserve the earth's vitality and diversity. मतलब कि जो पृथ्वी पर जो भी चीज़ें हैं हमारे लिए अवेलेबल हैं, जो संसाधन हैं, उनका हमें क्या कहते हैं संरक्षण करना चाहिए, उनको ऐसे ही वेस्ट नहीं करना चाहिए। इसके अलावा प्राकृतिक संसाधनों के ह्रास को कम से कम करना, यानी कि जो उनका डिप्लेशन है, minimise the depletion of natural resources. मतलब कि नेचुरल रिसोर्सेज का हमें जब ज़रूरत हो और जितनी ज़रूरत है उतना ही हम उपभोग करें, ऐसा ना हो कि उनको वेस्ट करें। तो जो संसाधन हमारे पास बहुत ज़्यादा मात्रा में अवेलेबल हैं उनकी तो हमें कोई टेंशन नहीं है, लेकिन क्योंकि ये नेचुरल रिसोर्सेज जो है बहुत ही कम मात्रा में हमारे पास अवेलेबल है, तो इस इसलिए इनका जो इस्तेमाल करें वो एक लिमिटेड वे में करें, मतलब कि एक सीमित मात्रा में हमें करना चाहिए, ना कि उनका ज़्यादा से ज़्यादा खपत करनी चाहिए। पर्यावरण के प्रति व्यक्तिगत व्यवहार और अभ्यास में परिवर्तन, change personal attitude and practices towards the environment, यानी कि एनवायरनमेंट के लिए हमें हमेशा डेडिकेटेड रहना चाहिए, मतलब कि पर्यावरण को साफ स्वच्छ रखना चाहिए और जो खपत की चीज़ें हैं वो मतलब जिससे आने वाले वक्त में हमें नुकसान भुगतना पड़ सकता है उनका उपयोग कम करें। समुदायों को अपने पर्यावरण की देखभाल करने योग्य बनाना, enable communities to care for their own environment. तो सभी को एक तरह से हम ये संदेश भी दे सकते हैं कि अपने पर्यावरण को स्वच्छ रखें, साफ रखें। अगर हम खुद अपने लेवल पर भी ये काम करेंगे तो हम काफ़ी लोगों को जागरूक कर सकते हैं इसमें। तो देखो, इसमें कौन सा पॉइंट नहीं है, इसमें हमारा ये थर्ड वाला पॉइंट नहीं है, इसमें दिया हुआ है देखो प्राकृतिक संसाधनों के उपयोग को रोकें, stop the utilization of natural source resources. अब देखो वो हमारे यूज़ के लिए ही तो हैं नेचुरल रिसोर्सेज, बस ये कहा जाता है कि उनका आप ज़्यादा से मतलब ज़्यादा उपभोग ना करें और एक्स्ट्रा उनको वेस्ट ना करें, उपभोग कर करें उनका, लेकिन एक लिमिटेड वे में, एक सीमित मात्रा में करें, ज़्यादा उपभोग उनका ना करें। तो उपयोग को तो नहीं रोक सकते क्योंकि वो एक तरह से हम कह सकते हैं नेसेसरी हैं, आज की लाइफ में तो बहुत ज़रूरी हैं। आपको पता ही है जैसे पेट्रोल है, उसके बिना तो लाइफ ही संभव नहीं है। एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए अगर व्हीकल में आपको जाना है तो
उसके लिए आपको पेट्रोल चाहिए ही चाहिए। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं प्राकृतिक संसाधनों में जिनके बिना तो हमारा काम ही नहीं चलेगा, तो उनका हम एक तरह से कम यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उपयोग करने बंद करने की ज़रूरत नहीं है। तो इसीलिए हमारा ये तीसरा ऑप्शन इसमें से हट करके हमारे ए, बी और डी जो स्टेटमेंट है वो इसमें करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा रिलेटेड है खनिजों से। खनिजों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? Which of the following statements about minerals are correct. इसमें भी कुछ स्टेटमेंट्स दी, स्टेटमेंट्स दी हुई हैं जो कि आपको सही और गलत पहचानना है। देखो इसी तरह के क्वेश्चंस अब आने लगे हैं सीटेट में, तो आपको भी ज़रूरत है थोड़ा सा फोकस होने की और कंसेप्ट को क्लियर करने की। अब देखो इसमें अगर आप, आप चूक कर जाते हैं ना, अगर एक स्टेटमेंट भी आपको नहीं पता है तो भी आप गड़बड़ हो जाएगा। लेकिन इनको करने के कुछ तरीके भी होते हैं, जैसे कि एक अगर आपको कोई कंफर्म पता है स्टेटमेंट तो उसको आप एलिमिनेट कर सकते हैं, उसको एलिमिनेट कर जाएंगे तो कई ऑप्शंस तो ऐसे ही हट जाएंगे। अब जैसे कि इसमें पहला है, खनिज बिना किसी मानवीय हस्तक्षेप के प्राकृतिक प्रक्रियाओं द्वारा बनाए जाते हैं, तो ये तो सही है, तो ए तो शामिल होना ही चाहिए, तो ये हमारा इसमें बी एलिमिनेट हो जाएगा, इसमें बी एलिमिनेट तो ऐसे ही हो जाएगा, बाकी का कंसीडर कर सकते हैं। अगर आपको कोई और भी आता है तो आप उसको भी कंसीडर कर सकते हैं। जैसे कि हम फोर्थ ले सकते हैं, इसमें खनिज एक गैर नवीकरणीय संसाधन है, तो क्या ये सही है? तो इसका सही आंसर देख लेते हैं। ऑप्शन नंबर फोर इसमें सही हो जाएगा। ए, सी और डी जो हैं वो हमारे सही हो जाएंगे, क्योंकि देखो खनिज जो है ना ये नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स है। नॉन रिन्यूएबल रिन्यूएबल क्या होते हैं? जिन्हें कि हम वापस नहीं पा सकते कम टाइम में, मतलब कि इनको बनने में लाखों करोड़ों साल लग जाते हैं। अब इतने सालों में तो हम भी नहीं रहेंगे और हमारी कई पीढ़ियाँ गुजर जाएंगी जब भी नहीं बन के तैयार होंगे वो, तो इसीलिए इनको कहा जाता है नॉन रिन्यूएबल, यानी कि ये जल्दी से आप प्राप्त नहीं कर पाएंगे अगर एक बार ख़त्म हो गए तो। तो डी सही है, तो डी को आप ले सकते हैं, तो डी होना चाहिए। तो अब हमारा तीसरे और चौथे में से सही होना चाहिए, तो वैसे तो हमारा फोर्थ ऑप्शन ही सही है, लेकिन अगर आपको एलिमिनेशन के थ्रू करना हो तो आप ऐसा कर सकते हैं। तो इसका ए, सी और डी सही होगा, ए, सी और डी। अब देखो बी क्यों नहीं होगा? बी इसलिए नहीं होगा क्योंकि माइका एंड क्रोमाइट जो हैं ये फेरस मिनरल्स हैं, ना कि नॉन फेरस।
अब इसके बारे में, मिनरल्स के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं जिससे कि आपको ये चीज़ क्लियर हो जाए। देखो खनिज क्या है, प्राकृतिक रूप से पाया जाने वाला पदार्थ है जिसका एक निश्चित रासायनिक संगठन होता है। केमिकल कंपोजिशन जो होते हैं ना, ये फॉर्मूलाज आपने देखे होंगे केमिकल क्या उसमें केमिस्ट्री में, और सभी समानों पर स्थान समान रूप से ये वितरण नहीं है, मतलब कि सभी स्थानों पर ये एक जैसे नहीं पाए जाते। मान लो कहीं पर कोयला ज़्यादा पाया जाता है तो कहीं पर ऑयल ज़्यादा पाया जाता है, इस तरह से मतलब समान रूप से ये वितरित नहीं है। और किसी विशेष क्षेत्र में या शैल समूह में ये संकेंद्रित हैं, मतलब कि किसी चट्टानों में ये पाए जाते हैं या फिर किसी विशेष क्षेत्र में ये पाए जाते हैं। जैसे कुछ देश ऐसे हैं जहाँ पर पेट्रोलियम पाया जाता है, तो कुछ कंट्रीज़ ऐसी हैं जहाँ पर कोयला ज़्यादा मिलेगा, कुछ कंट्रीज़ ऐसी हैं जहाँ पर ये सोना मिलेगा, लोहा मिलेगा। इस तरह से मतलब अलग अलग जगह पर आपको ये अलग अलग चीज़ें मिलेंगी। और कुछ खनिज ऐसे क्षेत्रों में पाए जाते हैं जो आसानी से अभिगम्य नहीं है, नहीं, मतलब कि ईज़िली एक्सेसिबल नहीं है, मतलब हमारी वहाँ तक पहुँच नहीं है, हम उन्हें निकाल नहीं सकते। ऐसी जगह पर भी अवेलेबल हैं कुछ खनिज, जैसे कि लोकेशन भी बताई है, आर्कटिक महासागर और अंटार्कटिका, तो वहाँ से हम उन खनिजों को प्राप्त नहीं कर सकते। खनिज विभिन्न प्रकार के भूवैज्ञानिक परिवेश में अलग अलग दशाओं में निर्मित होते हैं। वे बिना किसी मानवीय हस्तक्षेप के प्राकृतिक प्रक्रियाओं द्वारा निर्मित होते हैं, जो कि हमारे स्टेटमेंट में था। और इसमें कई सारे पॉइंट्स हैं जो कि आपको मिल जाएंगे हमारे क्वेश्चन में से ही। तो एनसीईआरटी से एज it is he line उठा ली जाती हैं, अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको सारे क्वेश्चंस वहीं पर बुक्स में ही मिल जाएंगे। ऐसा नहीं है कि कहीं और से आता है, बस डिफ़िकल्ट इसलिए हो जाता है क्योंकि कई कई स्टेटमेंट्स में ये पूछ ले जाते हैं। तो घबराए नहीं, अगर ध्यान से पढ़ेंगे तो क्लियर हो जाएगा और अच्छा स्कोर आप कर पाएंगे। तो वे अपने भौतिक गुणों जैसे रंग, घनत्व, कठोरता और रासायनिक गुणों या विलेयता के आधार पर पहचाने जा सकते हैं। They can be identified on the basis of their physical properties such as color, density, hardness and chemical properties such as solubility. तो कई सारे गुण होते हैं उनके, जैसे कि रंग होता है, जैसे कि कोयले का रंग काला होता है। अब सोने को तो हम कोयला नहीं मान सकते, वैसे ही सोना, सोने में चमक होती है। तो मतलब अलग अलग तरह से उनके हम कहेंगे रंग होते हैं, घनत्व होते हैं, कठोरता उनकी होती है। कोयला इतना कठोर नहीं होगा जितना कि कोई मेटल कठोर होगा। तो इस तरह से क्या है, उनको पहचाना जाता है। तो खनिजों के प्रकार देख लेते हैं। खनिज होते हैं हमारे दो प्रकार के मुख्य रूप से, एक होता है धात्विक और एक होता है अधात्विक, मेटेलिक और नॉन मेटेलिक। धात्विक में भी दो टाइप होते हैं, लोह और अलोह। देखो पृथ्वी पर लगभग तीन हज़ार से भी अधिक विभिन्न खनिज पाए जाते हैं, जिसमें कि हमने दो टाइप में इन्हें बांट दिया है, मेटेलिक और नॉन मेटेलिक। तो मेटेलिक देख लेते हैं पहले, धात्विक देख लेते हैं। धात्विक होते हैं जो कि धात्विक खनिजों में धातु कच्चे रूप में होती है। धातुएं कठोर पदार्थ होती हैं और ऊष्मा और विद्युत को सुचालित करती हैं, जिनमें चमक की विशेषता होती है। तो इसमें देखो कौन कौन से आते हैं। लौह अयस्क इसमें आता है। लौह अयस्क वो होता है जो कच्चा लोहा होता है, जिससे हमारा ये लोहा तैयार होता है, जिससे बाकी इंस्ट्रूमेंट फिर बनते हैं। फिर बॉक्साइट है, मैग्नीज है, इसके ये कुछ उदाहरण है। अयस्क बेसिकली हम उसे कहते हैं जो कि कच्चे रूप में हमारा खनिज होता है। अब ये धात्विक में जो दो प्रकार के मैंने बताया था आपको, दो टाइप के बताया था ना धात्विक, लोह और अलोह। देखो लोह तो वो होते हैं जिसमें कि हमारा आयरन रहता है जिन धा, धातुओं में, सॉरी जिन खरीदों खनिजों में, तो लोह सामग्री इसमें मिलेगी, लोह से अयस्क मिलेगा, मैग्नीज, क्रोमाइट। बाकी जो अलोह जो खनिज होते हैं हमारे, अलोह धात्विक खनिज जो होते हैं, इसमें सोना, चांदी, तांबा, सीसा हो सकते हैं, पर इसमें लोहा शामिल नहीं होता है, इसलिए ही इनको अलोह कहा जाता है। तो ध्यान रखेंगे धात्विक दो प्रकार के होते हैं। अधात्विक जो हैं ये इनमें धातुएं नहीं होती, जैसे कि सोना चांदी ये नहीं होंगे इसमें। चूना पत्थर, अभ्रक, जिप्सम। चूना पत्थर आपने देखा होगा चूना कैसा होता है, तो कुछ इस तरह के होते हैं ये अधात्विक। इन खनिजों के उदाहरण हैं। खनिज ईंधन जैसे कोयला और पेट्रोलियम भी अधात्विक खनिज है, क्योंकि धातुएं तो नहीं है ना पेट्रोलियम, ना कोयला में धातु है, तो इसलिए ये क्या होंगे, अधात्विक होंगे। तो अब देखो एक चीज़ और देख लेते हैं, जब देख ही रहे हैं खनिजों को, खनिजों का निष्कर्षण कैसे होता है, एक्सट्रैक्शन ऑफ मिनरल्स, मतलब कि खनिज क्या है, चट्टानों के अंदर पाए जाते हैं या फिर ज़मीन के नीचे दबे हुए रहते हैं, तो उनको हमें खोद कर निकालना पड़ता है। तो उसके कई प्रोसेस होते हैं। तो उसके तीन प्रोसेस हैं, जैसे कि खनन, प्रवेधन, आखनन। तो तीन प्रोसेस हैं इसके। और इसमें देखो खनन तो वो होता है जो चट्टानों के नीचे दबे हुए जो खनिज होते हैं उसको हम निकालते हैं। ड्रिलिंग होता है जो कि जैसे जो ज़मीन के अंदर कुछ ऐसी लिक्विड चीज़ें होती हैं जैसे कि हमारा पेट्रोलियम वगैरह, उनको हम निकालते हैं इसके थ्रू। और क्वेरिंग होता है जो कि हमारी पृथ्वी की सतह के निकट ही होते हैं जो खनिज, उनको हम निकालते हैं। माइनिंग में देखो दो टाइप का होता है, open cast mining, shaft mining. ये तो देखो वो होता है जो कम गहराई में होते हैं खनिज, उनको इस विधि से निकालते हैं ओपन कास्ट माइनिंग से। और शाफ्ट माइनिंग से उनको निकालते हैं जो ज़्यादा अंदर रहते हैं, ज़्यादा अंदर दबे रहते हैं, उनको हम इस विधि से शाफ्ट माइनिंग से निकालते हैं। तो अब यहाँ से फिर से देख सकते हैं आप, ये जो सेकंड स्टेटमेंट था ये हमारा इसमें गलत था, क्योंकि ये अलोह खनिज नहीं है बल्कि ये हमारे क्या है, अधात्विक खनिज है, अभ्रक और क्रोमाइट। तो ध्यान रखेंगे, अभ्रक तो आधात्विक है और क्रोमाइट हमारा लोह खनिज है, तो ध्यान रखेंगे ये इसमें गलत है स्टेटमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मृदा निर्माण को प्रभावित करने वाले कारकों को सुमेलित कीजिए। तो मैच ऑफ द फॉलोइंग है, तो यहाँ पर मृदा को प्रभावित करने वाले कारक दिए हुए हैं जो कि हमें बताना है किस चीज़ को क्या प्रभावित करता है। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन करेक्ट हो जाएगा। ए को हम मिला देंगे सेकंड से, बी को मिला देंगे, सॉरी बी को मिला देंगे फर्स्ट से, और सी को मिला देंगे फोर्थ से, और डी को मिला देंगे थर्ड से। देखो इसको डिटेल में देख लो, इसमें तभी समझ में आएगा। यहाँ पर अगर आप देखें हिंदी में भी है, अगर बात करें तो देखो यहाँ पर दिया हुआ समय दिया हुआ था ना, समय निर्धारित करता है क्या, मृदा परिच्छेदिका की मोटाई। मृदा परिच्छेदिका किसे कहते हैं, जो मिट्टी की जो हमारी परत होती है ना, उसको हम मृदा परिच्छेदिका कहते हैं। तो मिट्टी की जो परत है वो कित, कितनी मोटी रहेगी ये समय निर्धारित करता है, क्योंकि जैसे जैसे समय बीतता है वैसे ही मिट्टी की परत पर असर पड़ता है कि वो कितनी मोटी हो सकती है। इसके अलावा बात करें तो जलवायु से देखो, जलवायु, तापमान, वर्षा, अपक्षय और ह्यूमस निर्माण की दर को ये प्रभावित करते हैं, जो कि हमारा ऑप्शन में दिया हुआ था। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं जलवायु से अपक्षय। और एक है हमारा क्या, वनस्पति जात, प्राणी जात और सूक्ष्म जीव ह्यूमस दर की निर्माण की दर को प्रभावित करते हैं। जो हमारे फ्लोरा फोना होते हैं, फ्लोरा फोना और माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ये किसको प्रभावित करते हैं, ह्यूमस की जो दर है मिट्टी में वो कितनी है और कैसी है। तो बाकी इसमें ये भी दिया हुआ है पेरेंट रॉक। पेरेंट रॉक से क्या होता है, पेरेंट रॉक ये निर्धारित करती है कि उसका रंग कैसा होगा, रंग मिट्टी का गठन कैसा होगा, रासायनिक गुणधर्म क्या होगा उसका, खनिज कैसा होगा, खनिज की मात्रा, पारगम्यता, इन सबको ये निर्धारित करती है जो पेरेंट रॉक होती है। तो इन सभी पॉइंट्स को ध्यान रखेंगे, बाकी के भी आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, ऊर्जा के पारंपरिक पारंपरिक स्रोत के रूप में प्राकृतिक गैस के लाभप्रद पहलू क्या हैं। कुल मिलाकर के हमसे पूछा गया है जो नेचुरल गैस होती है उसके लाभ क्या है, एडवांटेजेस क्या है उसके। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड, ए और बी जो स्टेटमेंट है इसमें वो सही है। पाइपलाइनों के माध्यम से परिवहन करना आसान है इसका, और ये तेल और कोयले से साफ़ होती है, पॉल्यूशन कम होता है और दुनिया भर में समान रूप से वितरित किया जाता है। तो ये गलत है। देखो ये हमने खनिज में भी देखा था कि जो क्योंकि ये खनिज का ही एक हिस्सा है तो खनिज समान रूप से वितरित नहीं है, कहीं पर ये हम कह सकते हैं ज़्यादा है तो कहीं पर कम है, और उसी वजह से फिर डिस्ट्रीब्यूशन भी होता है।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर देखो बुक में से ही मैंने लिया है ये। ये सबसे ऊपर देखो प्राकृतिक गैस के लाभ दिए हुए हैं, आसानी से परिवहनीय पाइपलाइनों के माध्यम से, और तेल और कोयले से अधिक स्वच्छ है और तेल से सस्ती पड़ती है। इसके अलावा बाकी के भी आप लाभ हानि दे, देख सकते हैं। खनिज तेल का, खनिज तेल का क्या लाभ है और हानि क्या है। इसके अलावा ईंधन का क्या लाभ है, क्या हानि है। कोयले का क्या लाभ है, विस्तृत रूप से उपलब्ध है ये, विद्युत रूपांतरण के लिए आवश्यक है, के लिए उपयुक्त है। हानि क्या है, प्रदूषण होता है इससे और परिवहन के लिए भारी होता है। जल विद्युत का क्या लाभ है और हानि क्या है, ये यहाँ पर दिया हुआ है, तो ये एक बार देख लेंगे। इंग्लिश में भी है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, उपनिषद हैं। तो बहुत टाइम बाद हिस्ट्री का क्वेश्चन ही आया है, तो स्टार्टिंग में तो ज्योग्राफी के ही क्वेश्चंस थे ज़्यादातर, तो अभी हिस्ट्री के देखने को मिलेंगे। उपनिषद क्या है ये बताना है। तीन स्टेटमेंट्स दी हुई हैं, इसमें से आपको करेक्ट चुनना है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, ए बी और सी तीनों ही स्टेटमेंट करेक्ट हैं। शिक्षकों और छात्रों के बीच बीच बातचीत है ये, और सरल संवादों के माध्यम से प्रस्तुत किए गए। इसके अलावा विचार जो व्यक्तिगत आत्मा और सार्वभौमिक आत्मा के बारे में वर्णन करते हैं, तो ये इसमें ऐसे विचार हैं जो कि हमारे जो इंडिविजुअल सोल है और यूनिवर्सल सोल है उसको एक तरह से डिस्क्राइब करते हैं ये। तो यहाँ पर इसके बारे में हम और डिटेल में देख सकते हैं। देखो उपनिषद के बारे में अगर हम देखें तो जिस समय बुद्ध उपदेश दे रहे थे उसी समय या उससे भी थोड़ा पहले दूसरे अन्य चिंतक भी कठिन प्रश्नों का उत्तर ढूंढने का प्रयास कर रहे थे। जैसे बुद्ध आ, कुछ प्रश्नों का आ, मतलब कि आंसर दे रहे थे लोगों को, खुद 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 भी वो कुछ प्रश्नों का उत्तर ढूंढ रहे थे। तो वैसे ही और भी चिंतक थे, और भी थिंकर्स थे जो कि कुछ क्वेश्चंस का आंसर ढूंढ रहे थे। तो जैसे कि इसमें हम अगर एग्जाम्पल देखें किस तरह के क्वेश्चंस का आंसर ढूंढ रहे थे कि मृत्यु के बाद जीवन है क्या, कोई और जीवन होता है क्या इस जीवन के बाद, यज्ञ क्यों करना चाहिए, क्यों करे यज्ञ, और क्या इस ब्रह्मांड में कुछ स्थायी है जो मृत्यु के बाद भी बना रहेगा। क्योंकि एक तरह से हम कहते हैं क्या मृत्यु हो जाती है तो आ, क्योंकि इंसान का शरीर तो मर जाता है, तो क्या उसके बाद भी कुछ स्थायी है जो मृत्यु के बाद भी बना रहेगा। इन विचारकों ने इसे आत्मा या व्यक्तिगत आत्मा, मतलब या तो आत्मा कह दो या तो फिर व्यक्तिगत आत्मा कह दो, और ब्रह्म या फिर सार्वभौमिक आत्मा के रूप में वर्णित किया। और उनका मानना था कि अंततः आत्मा और ब्रह्म दोनों एक थे। वो आपने कहीं कहीं सुना भी होगा कि आत्मा जो है वो ब्रह्म का ही एक रूप है। तो ये सब क्या है, इन विचारों को उपनिषदों में दर्ज किया गया था। ये बाद के वैदिक ग्रंथों का हिस्सा थे। तो उपनिषदों में बेसिकली इसी तरह के विचार आपको मिलेंगे कि मृत्यु के बाद जीवन है क्या, या फिर मरने के बाद क्या होता है, क्या कुछ और भी परमानेंट चीज़ है जो कि मृत्यु के बाद भी रहती है। इस तरह के विचार आपको उपनिषदों में मिलेंगे जो कि इसमें रिकॉर्ड किए गए हैं। उपनिषद का अर्थ क्या है? गुरु के समीप बैठना। और इंग्लिश में देखें तो अप्रोचिंग एंड सिटिंग नियर। ग्रंथों में शिक्षकों और छात्रों के बीच बातचीत होती है, तो ये हमारा स्टेटमेंट में दिया हुआ है, पहली स्टेटमेंट में। सरल संवादों के माध्यम से विचार प्रस्तुत किए गए, ये भी सेकंड स्टेटमेंट में दिया हुआ है। और उपनिषद विचारक पुरुष ब्राह्मण और राजा थे। जो ये विचारक थे, विचारक थे इसमें, जिन्होंने इन सब चीज़ों को इसमें मेंशन किया उपनिषद में, वो क्या थे? ब्राह्मण थे और राजा थे। तो कभी-कभी गार्गी जैसी महिला विचारकों का उल्लेख मिलता है, यानी कि जो गार्गी हैं, गार्गी जैसी जो महिलाएं हैं, जो विदु हम कह कह सकते हैं जो विदुषी रही हैं, उनके बारे में भी इसमें उल्लेख मिलता है, जो अपनी शिक्षा के लिए प्रसिद्ध थी और शाही दरबारों में होने वाली बहसों में भाग लेती थी। जो डिबेट्स होती थी रॉयल कोर्ट्स में, उनमें वो भाग लेती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ये है एक तरह से जो हमें चीज़ें मिलती हैं खुदाई से, उनसे रिलेटेड क्वेश्चन है। एक महिला से एक पुरुष के कंकाल के अवशेषों का अध्ययन और अंतर करने के लिए हमें इस पर निर्भर रहना चाहिए। कहने का मतलब है कि हम कैसे पहचानेंगे कि कोई जो स्केलेटन है वो किसका है, महिला का है या फिर पुरुष का है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड। तो हम कैसे पहचानेंगे? देखो, जो कूल्हे की जो हड्डी होती है, कूल्हे की जो हड्डी होती है वो अगर बड़े कूल्हे की हड्डी है, बड़े कूल्हे की हड्डी है तो वो महिला को इंगित करती है। हम ऐसे पहचानेंगे कि अगर जो बोन स्ट्रक्चर है वो लार्जर शेप में है, लार्जर हिप है उसमें, तो वो वुमेन का होगा। क्यों वुमेन का होगा? क्योंकि विमेन जो हैं जन्म देती हैं, तो इसी वजह से उनका जो कूल्हे की हड्डी होती है वो बड़ी होती है। तो इसका एक्सप्लेनेशन और देख लेते हैं आगे। तो ये जो है आपका क्लास सिक्स की हिस्ट्री में से लिया गया है। तो छोटे आकार के आधार पर एक बच्चे के कंकाल को आसानी से पहचाना जा सकता है। एक तरह से हम कह सकते हैं कि ये स्केलेटन का अध्ययन है, कंकालों का अध्ययन है कि हम कैसे पहचानते हैं। क्योंकि अब देखो जो इतिहासकार हैं वो तो जो उन्हें साक्ष्य मिले हैं उसके आधार पर ही धारणा उन्होंने बनाई है, या फिर उसके आधार पर ही डिटेल उन्होंने दी है कि उस टाइम पर क्या स्थिति थी, क्या क्या चीज़ें थी, किस तरह से क्या चीज़ें मिलती थी। तो वो इस तरह से तथ्य इकट्ठे करते हैं और कंकाल से भी पता चल लगाते हैं कि बच्चे का कंकाल है, पुरुष का कंकाल है, फिर स्त्री का कंकाल है।
तो छोटे आकार के आधार पर एक बच्चे कंकाल को आसानी से पहचाना जा सकता है, लेकिन एक बच्चे और बच्ची के कंकाल के बीच कोई बड़ा फ़र्क नहीं होता, क्योंकि वो बच्चे होते हैं और क्योंकि हड्डियों का विकास भी उतना नहीं हो पाता है जब तक। तो क्या हम पता लगा सकते हैं कि कंकाल किसी पुरुष का या स्त्री का है? क्योंकि देखो जब बच्चे होते हैं तो काफ़ी सारे चेंजेस उनमें नहीं होते हैं, लेकिन जैसे जैसे टीनेजर से हम युवा अवस्था की तरफ बढ़ते हैं, यंग एज में बढ़ते हैं, तो बॉडी में काफ़ी सारे चेंजेस होते हैं। तो कभी-कभी लोग कंकाल के साथ मिले सामानों के आधार पर इसका अंदाज़ा लगाते हैं। उदाहरण के लिए यदि कंकाल के साथ गहने मिलते हैं तो कई बार उसे महिला का कंकाल, का, का, कंकाल मान लिया जाता है। लेकिन ऐसी समझ के साथ समस्या है, अक्सर पुरुष भी आभूषण पहनते थे तो कैसे पहचानेंगे, और उनके तो आभूषण हमें पता भी नहीं है कि पुरुष कैसे आभूषण पहन आभूषण पहनते थे और महिलाएं कैसे पहनती थी। तो कंकाल का लिंग पहचानने का बेहतर तरीका उसकी हड्डियों की जांच है। जैसे कि महिलाएं बच्चों को जन्म देती हैं, इसलिए उनका जो कूल्हा कूल्हे का जो भाग होता है वो पुरुषों से ज़्यादा बड़ा होता है। तो ये समझ कंकालों के आधुनिक अध्ययन पर आधारित है, मतलब जो आज की डेट में देखने को मिलता है इसी के आधार पर हम उसका अंदाज़ा लगाते हैं उस टाइम का, क्योंकि जो मनुष्य है उसका जो बॉडी का शेप, जो आकार है वो तो वही रहा होगा, वो तो नहीं बदला है। तो आज से लगभग 2000 साल पहले चरक नाम के प्रसिद्ध वैद्य हुए थे। उन्होंने चिकित्सा शास्त्र पर चरक संहिता नाम की किताब लिखी थी। तो वे कहते हैं कि मनुष्य के शरीर में 360 हड्डियां होती हैं, जबकि हम आज जो हैं वो मानते हैं 206, लेकिन वो ये दावा करते थे कि 360 हड्डियां होती थी पहले। तो इसका अंदाज़ा हम ये लगा सकते हैं कि मतलब उन्होंने 360 कैसे काउंट की होंगी, उन्होंने दांत भी उसमें गिन लिए होंगे, उन्होंने हड्डी को जोड़ इसमें गिन लिए होंगे और कार्टिलेज को भी जोड़ लिया होगा, तब ये संख्या उनकी हुई होगी 360। इंग्लिश में भी जानकारी ये आपको यहाँ पर दी गई है, इसको आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अकबरनामा के अनुसार सूबेदार का कार्यभार था। तो सूबेदार का क्या कार्यभार था जो कि अकबरनामा में उल्लिखित है, ये बताएंगे। इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर 1, राजनीतिक और सैन्य कार्य। तो सूबेदार का क्या काम होता था? वो पॉलिटिकल और मिलिट्री फंक्शंस को देखने का उसका काम था। एक बार इसको देख लेते हैं डिटेल में। ये आपको मिलेगा चैप्टर में मुग़ल साम्राज्य वाले में, जो कि क्लास 7 का एक चैप्टर है, और इसमें अकबर की जो नीतियाँ थी उसमें आपको ये मिलेगा उस टॉपिक में।
तो इसमें अगर हम देखें तो अबुल फजल की ये लिखी हुई किताब है अकबरनामा, और साम्राज्य जो था उनका सूबे नामक प्रांतों में विभाजित था। जैसे कि प्रांत आजकल है ना, तो प्रांतों को पहले क्या कहा जाता था, सूबे कहा जाता था। तो प्रांत तो अब भी अब भी नहीं कहते हैं, अब अब कहते हैं राज्य। जैसे अब राज्य होते हैं वैसे पहले प्रांत होते थे। तो सूबे नामक प्रांतों में विभाजित था, जो कि एक सूबेदार द्वारा शासित होता था। प्रत्येक प्रांत में एक वित्तीय अधिकारी या दीवान भी होता था। तो इसमें बात करें सूबेदार की, तो सूबेदार किस चीज़ के लिए जिम्मेदार होते थे? राजनीतिक और सैन्य कार्यों के लिए, सैनिक भी कह सकते हैं। और दीवान जो होते थे वो वित्तीय का अधिकारी होते थे, एक तरह से कहेंगे फाइनेंस फाइनेंशियल ऑफिसर होते थे, जैसे आजकल वित्त मंत्री होते हैं उसी तरह से। प्रशासन की जिम्मेदारी दोनों पर होती थी। और आगे देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक क्षेत्रीय भाषा के रूप में बंगाली का विकास किसके कारण हुआ? तो ये भी हिस्ट्री का क्वेश्चन है। तो एक तरह से क्षेत्रीय संस्कृतियों का विकास एक चैप्टर है, उसमें से एक क्वेश्चन लिया गया है। तो इसमें उत्तर हो जाएगा option number third, both A and B. तो दोनों ही जो कारण हैं वो सही हैं। इसमें वाणिज्यिक संबंध भी इसके कारण रहे हैं और राजनीतिक नियंत्रण भी रहा है, जिसकी वजह से बंगाली का एक क्षेत्रीय भाषा के रूप में विकास हुआ है। इसको एक बार थोड़ा सा देख लेते हैं। तो बंगाल एक क्षेत्रीय भाषा के रूप में इसका डेवलपमेंट हुआ। बंगाली जिसका संस्कृत मूल है, ये माना जाता है कि इसका बंगाली का ओरिजिन जो हुआ है संस्कृत से हुआ है। और चौथी तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व से बंगाल और मध्य मगध के बीच वाणिज्यिक संबंध विकसित होने लगे थे, जिसके कारण संस्कृत का प्रभाव बढ़ा। चौथी शताब्दी के दौरान गुप्त शासकों ने बंगाल पर राजनीतिक नियंत्रण स्थापित किया और वहाँ ब्राह्मणों को बसाना शुरू कर दिया। अब क्योंकि देखो संस्कृत का प्रभाव बढ़ा तो संस्कृत से ही तो ओरिजिन हुआ है बंगाली का। तो इस प्रकार मध्य गंगा घाटी से भाषाई और सांस्कृतिक प्रभाव बंगाल में मजबूत हुआ। सातवीं शताब्दी में चीनी यात्री यून सांग ने ये पाया कि बंगाल में सर्वत्र संस्कृत से संबंधित भाषाओं का प्रयोग हो रहा था और फिर इसी से क्या डेवलपमेंट हुआ बंगाली भाषा का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र के संत कवियों ने नकारा, मतलब किस चीज़ को इन्होंने रिजेक्ट किया ये बताना है इसमें। तो ये जो क्वेश्चन है ये भी आपका हिस्ट्री का क्वेश्चन है और ये मिलेगा आपको क्लास एट्थ की बुक में। चैप्टर मुझे ध्यान नहीं है कौन सा लिया था मैंने इसमें से, अभी याद आएगा तो बता दूंगी। तो इसका आंसर देख लेते हैं कौन सा होगा।
ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट हो जाएगा, यानी ए और बी जो हैं वो करेक्ट हैं। देखो ये सारे प्रीवियस ईयर पेपर हैं जो दिसंबर 2021 में पूछे गए थे और मैंने क्वेश्चन पेपर बता दिया 20 दिसंबर में ये हुआ था। तो जैसे जैसे आप क्वेश्चंस को करेंगे ना तो आपको लगने लगेगा कि हाँ ये तो मतलब इजी है, अगर हम एनसीईआरटी को ध्यान से पढ़ लें तो ईजीली इनको कर पाएंगे। अब क्योंकि जो सिलेबस है वो काफ़ी ज़्यादा है तो एक बार सारा सिलेबस तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा, तभी ये पॉसिबिलिटी है कि आप अच्छे से इन टॉपिक्स को कर पाएँ। तो हिस्ट्री आपको थोड़ी सी डिफ़िकल्टी इसमें आ सकती है हिस्ट्री में, बाकी पॉलिटी और ज्योग्राफी तो आप कर लेंगे एक बार पढ़कर ही। तो ए और बी करेक्ट है इसमें, सी जो है वो करेक्ट नहीं है। नकारने की बात हो रही है, यानी किस चीज़ को उन्होंने नकारा, रिजेक्ट किया या फिर किसका विरोध किया, तो इसकी डिटेल्स देख लेते हैं। तो देखो जो संत हैं महाराष्ट्र के, इसके बारे में देख लेते हैं। तो ये है, इन संत कवि ने सभी प्रकार के कर्मकांडों, पवित्रता के ढोंगों और जन्म के आधार पर सामाजिक अंतरों को खारिज किया, मतलब विरोध किया। तो यही हमारा स्टेटमेंट में दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। उन्होंने संन्यास के विचार को भी खारिज कर दिया और अपने परिवारों के साथ रहना पसंद किया। उन्होंने संन्यास के विचार को खारिज किया था, ना कि परिवार के साथ रहने को। संन्यास मत होता क्या है? संन्यास होता है जब परिवार को छोड़ दें आप, सब कुछ छोड़ दें और संन्यास ले लें, परिवार से नाता तोड़ दें। लेकिन इन्होंने इसका समर्थन किया परिवार के साथ रहने का। लेकिन क्वेश्चन में क्या दिया है कि किसको नकारा? परिवार के साथ रहने का विचार तो इन्होंने नकारा नहीं था, बल्कि इसका समर्थन किया था, तो इसीलिए हमने हटा दिया इसमें से। नकारने में हमारा ए और बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 19वीं सदी में किस आदिवासी समूह ने मुख्य रूप से बकरियां पाल रखी थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, कमी कश्मीर के बकरमल। कश्मीर के जो बकरमल थे उन्होंने बकरियां पाल रखी थी। और आदिवासी समूह जो होते थे वो एक तरह से उनका अलग अलग कल्चर होता था, आज भी है। जहाँ पर भी आप ट्राइबल ग्रुप्स ग्रुप्स को देखेंगे उनका अलग ही कल्चर मिलेगा। जो वो संस्कृति उनकी पहले से रही है उसको वो बचाए हुए हैं और वो अपनी संस्कृति को बिल्कुल भी नष्ट नहीं करना चाहते। तो उनके ही उनके जो संस्कृति है, उनके जो रीति रिवाज हैं, उन सभी में शामिल है इनके जानवरों का पालना भी कि कौन से जानवर वो पालेंगे। तो उसमें से ही एक हैं कश्मीर के बकरवाल, जो कि बकरियां पालते थे। बाकी के भी आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो यहाँ से देख लेते हैं, बहुत सारे आदिवासी समूह जानवर पालकर अपनी ज़िंदगी चलाते थे। वे चरवाहे थे जो मौसम के हिसाब से मवेशियों या भेड़ों की रेवड़ लेकर, रेवड़ मतलब झुंड कह सकते हैं हम इसे, हर्ड ऑफ कैटल और शिप, तो ये यहाँ से वहाँ जाते रहते थे और जब एक जगह घास ख़त्म हो जाती थी वो दूसरे इलाकों में चले जाते थे। तो इनका मतलब ऐसा ही था कि ये कोई कोई परमानेंट डेरा नहीं था, जहाँ पर इनको घास मिलती थी जानवरों के लिए वहीं पर ये ठहर जाते थे। तो पंजाब के पहाड़ों में रहने वाले वन गुज्जर, तो बाकी के नाम याद रख लेंगे, हो सकता है अगली बार इनका नाम पूछ लिया जाए। आंध्र प्रदेश के लबाड़िया आदि समुदाय गाय भैंस के झुंड पालते थे। तो आंध्र प्रदेश के जो लबाड़िया थे ये क्या पालते थे? गाय भैंस। कुल्लू के गद्दी समुदाय के लोग गडरिये थे और कश्मीर के बकरवाल बकरियां पालते थे, तो ध्यान रखेंगे। सौ साल पहले निम्नलिखित में से किस यात्री ने केरल की विविधता और मुस्लिम समुदाय के जीवन के बारे में लिखा था? 700 years ago, which of the following travelers had written about Kerala's diversity and the lives of Muslim community? तो ये चैप्टर वन से लिया गया है पॉलिटी के, पॉलिटी क्लास सिक्स चैप्टर वन। तो आप उस चैप्टर को पढ़ लें, उसमें बहुत से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि ज़रूरी हैं आपको जानने आगे आने वाले एग्ज़ाम्स के लिए। इसका सही उत्तर देख लेते हैं। सही उत्तर इसका होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, इब्न बतूता। तो इब्न बतूता ने कुछ चीज़ें लिखी थी केरल के बारे में, यहाँ के लोगों के बारे में, तो देख लेते हैं थोड़ी सी जानकारी इसके बारे में। तो देखो, अब बात करें केरल की, तो केरल में बहुत सारे व्यापारी आए थे, अलग अलग धर्मों के लोग आए थे। तो सबसे पहले कौन आए थे? सबसे पहले आए थे यहाँ पर अरबी और यहूदी व्यापारी। लगभग 2000 साल पहले ईसाई धर्म लाने का श्रेय ईसा मसीह के धर्मदूत संत थॉमस को दिया जाता है। ऐसा माना जाता है कि जो संत थॉमस थे वो ईसाई धर्म लेकर आए थे केरल में और ईसाई मसीह ईसा मसीह के धर्मदूत माने जाते हैं। इब्न बतूता जो एक अरब यात्री है वो करीब 700 साल पहले यहाँ आया था और उन्होंने अपनी यात्रा वृत्तांत में लिखा है कि मुसलमान समुदाय की यहाँ बड़ी इज्जत थी। यात्रा वृत्तांत एक तरह से बुक होती है, तो बुक में उन्होंने अपनी ये वर्णन किया है मुस्लिम समुदाय के बारे में। इन सभी ऐतिहासिक प्रभावों के कारण केरल के लोग विभिन्न धर्मों का पालन करते हैं, जैसे कि यहूदी, इस्लाम, ईसाई, हिंदू और बौद्ध धर्म। तो क्योंकि यहाँ पर अलग अलग धर्मों के लोग आए थे तो इसी वजह से वहाँ पर इतने सारे धर्मों के लोग अब मिलते हैं। तो ये पॉइंट्स ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अधिकांश आधुनिक भारतीय लिपियों का विकास निम्न से हुआ है। Most modern Indian scripts have developed from. तो इसमें ये बताना है कि किससे भारतीय लिपियों का विकास हुआ है। ऑप्शंस चार दिए हुए हैं, तो सही जो विकल्प हो जाएगा वो होगा फर्स्ट।
ब्राह्मी जो लिपि है इसी से भारत की बाकी लिपियों का विकास हुआ है। और इसमें इससे रिलेटेड कुछ चीज़ें देख लेते हैं कि भारतीय लिपियों में समानता क्या पाई जाती है, क्यों ऐसा माना जाता है कि ब्राह्मी लिपि से ये उत्पन्न हुई है। तो देखो, लगभग सभी लिपियां जो हैं भारत की वो ब्राह्मी लिपि से उत्पन्न हुई हैं और ऐसा इसलिए माना जाता है क्योंकि सभी भारतीय लिपियों में लगभग समानता पाई जाती है। समानता किस किस चीज़ में पाई जाती है? जैसे कि सभी के वर्णों का नाम, क्रम, उच्चारण आदि लगभग समान ही लगता है। सभी ध्वन्यात्मक हैं और क वर्ग और च वर्ग आदि में बटे हैं, यानी वर्गों में बटे हैं जो इनकी लिपि है। सभी के लिखने में मात्रा का प्रयोग होता है। सब में संयुक्त अक्षरों का प्रयोग होता है। संयुक्ताक्षर होते हैं जैसे कि क्ष हो गया या फिर त्र हो गया, तो ये संयुक्ताक्षर कहे जाते हैं, दो अक्षरों को मिलाकर के बने हैं। सबके वर्ण रूप में काफ़ी मिलते हैं और मात्राएं बहुत सीमा तक मिलती हैं। यानी जो वर्ण होते हैं जैसे कि क ख ग, इस तरह के जो वर्ण हैं ये आपस में मिलते हैं काफ़ी, जो लिपियां हैं भारतीय, और मात्राएं भी मिलती हैं। सब में स्वर व्यंजन मात्रा का कंसेप्ट मिलेगा आपको और सब में वर्णों की संख्या लगभग समान मिलेगी। जैसा कि हिंदी में फिफ्टी टू है वैसे ही लगभग समान मिलेगी। और सभी लिपियां बाएं से दाएं लिखी जाती हैं, जैसे कि हम जानते ही हैं कि जो देवनागरी है कुछ इस तरह से लिखते हैं हम, बाएं से दाएं, बाएं से दाएं लिखते हैं, तो लगभग ऐसे ही सभी लिपियां लिखी जाती हैं। और सभी लिपियों में अंकों का स्वरूप भी बहुत कुछ मिलता है। तो ये सभी समानताएं पाई जाती हैं, इसी आधार पर ही कहा जा माना जाता है कि जो बाकी लिपियों का जो जन्म हुआ है वो ब्राह्मी से ही हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो स्टेटमेंट दी हुई है और आपको बताना है कि कौन सी सही है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो होगा option number second, both A and B are true. तो शुतुरमुर्ग पुरापाषाण काल के दौरान भारत में पाए गए थे, ऐसा माना जाता है। Ostriches were found in India during the Palaeolithic period. और दूसरी स्टेटमेंट है, महाराष्ट्र में बड़ी मात्रा में शुतुरमुर्ग के अंडे के छिलके उत्कीर्णन के साथ पाए जाते हैं, ला, पाए गए हैं। Large quantities of ostrich egg shells, जो एग के ऊपर का छिलका होता है ना उसको बोलते हैं egg shell, with engravings have been found in Maharashtra. तो अंडे के छिलके के उत्कीर्णन वहाँ पर मिले हैं महाराष्ट्र में। तो दोनों ही स्टेटमेंट हमारी इसमें सही हो जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, देश को उनके उपनिवेश से मिलाओ, match the country to their colonies. तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड।
ए को हम सेकंड से मिला देंगे, यानी कि फ्रांस का जो उपनिवेश है वो है सेंट डोमिनिक। बी को हम मिला देंगे किससे? फोर्थ से, पुर्तगाल ब्राज़ील से संबंधित है। सी को पहले से मिलाएंगे इंग्लैंड, सॉरी इंग्लैंड जमैका, और डी को हम तीसरे से मिला देंगे स्पेन वेनेजुएला। तो ये इनके औपनिवेशिक राज्य हैं, हम ये कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है साम्राज्यवादी ऐतिहासिक पेंटिंग, इंपीरियल हिस्टोरिकल पेंटिंग्स। देखो आपको जो हिस्ट्री का जो सेक्शन है ना वो थोड़ा टफ लग सकता है, तो हिस्ट्री की क्लासेस हम हाँ जल्दी ही मैं स्टार्ट करने वाली हूँ। तो आप जो हिस्ट्री का कंटेंट होगा वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगा। जैसे कि मैं मैं पॉलिटी का करा रही हूँ तो पॉलिटी की कुछ क्लासेस रह गई हैं, आ, तीन चार क्लासेस पॉलिटी की रह गई हैं। जैसे ही पॉलिटी फिनिश होगा उसके बाद हम हिस्ट्री स्टार्ट करेंगे। तो हिस्ट्री अगर स्टार्टिंग से आप करेंगे क्लास सिक्स से लेकर के एट तक तो बेसिक आपका क्लियर होगा, उसके बाद आप इन क्वेश्चंस को ईजिली कर पाएंगे। अदरवाइज़ आपको ये टफ लगेगी क्योंकि हिस्ट्री का सिलेबस काफ़ी ज़्यादा भी है, तो आपको हिस्ट्री अच्छे से पढ़ लेनी है। तो हिस्ट्री की क्लासेस जल्दी ही स्टार्ट करने वाले हैं हम। तो इसमें आंसर आ, क्या हो जाएगा ये, क्योंकि इसमें स्टेटमेंट्स हमसे पूछी गई हैं कौन सी करेक्ट है। इसका आंसर होगा option number second, A B और सी करेक्ट हैं और जो ये डी है स्टेटमेंट ये रॉन्ग है। साम्राज्यवादी फतेह की लोक स्मृतियाँ गढ़ती हैं, अंग्रेज़ों को अजेय और सभी शक्तिशाली के रूप में चित्रित किया और यूरोप में व्यापक रूप से लोकप्रिय हुई। एक्चुअली ये टॉपिक मुझे मिल नहीं पाया कौन से चैप्टर में है, तो जब हम चैप्टर्स को पढ़ेंगे उसके बाद ये टॉपिक आपका क्लियर हो जाएगा क्योंकि इस हिस्ट्री का सिलेबस काफ़ी ज़्यादा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आईने अकबरी के बारे में कथन पढ़ें। कुछ कथन दिए हुए हैं आईने अकबरी के बारे में, तो इनके बारे में बताएं कौन सा कथन सही होगा। करेक्ट आंसर देख लेते हैं, ऑप्शन नंबर थ्री इसमें करेक्ट हो जाएगा, सी और डी करेक्ट हैं। सी और डी जो स्टेटमेंट्स हैं यह लोगों की परंपराओं और संस्कृति के बारे में विवरण देती है। It records about the traditions and culture of the people. यह कई चीज़ों के बारे में सांख्यिकीय आंकड़े प्रदान करता है। It provide statistical data about many things. तो ऑप्शन थ्री सी और डी जो स्टेटमेंट है वो सही हो जाएंगे। आईने अकबरी के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं, अकबरनामा भी है इसमें। तो अगर बात की जाए अकबरनामा की, तो अकबर ने अबुल फजल को शासन का इतिहास लिखने का आदेश दिया।
तो शासन का इतिहास जो उसने लिखा, अकबर के शासनकाल के इतिहास के तीन खंड लिखे गए। तो ये सभी खंड उस समय के विभिन्न विषय वस्तु से संबंधित हैं। तो ये सभी हम कह सकते हैं जो तीन खंड थे ना, ये अकबरनामा तीन खंडों में विभक्त था, तीन खंडों में बटा हुआ था अकबरनामा। तो अकबरनामा का पहला खंड क्या था? इसमें था अकबर के पूर्वजों का बयान, और ये कहा जाता है कि चाइल्डहुड के बारे में भी इसमें था अकबर के। और अकबरनामा का दूसरा खंड जो था, इसमें अकबर के शासनकाल की घटनाओं को दर्ज किया गया था, जैसे कि फॉर एग्जांपल पानीपत की लड़ाई हुई थी जैसे, तो जो मतलब मुख्य घटनाएं थी उनको इसमें दर्ज किया गया था। और अकबरनामा का जो तीसरा खंड है उसको हम कह सकते हैं एक तरह से आईने अकबरी नाम से जाना जाता है। तो आईने अकबरी के बारे में देख लेते हैं। आईने अकबरी के, के बारे में अगर हम देखें तो इसमें कुछ चीज़ें मिलती हैं हमें, किस किस बारे में है। जैसे कि ये अकबर के प्रशासन, गृहस्थी, सेना, राजस्व और उसके साम्राज्य से, साम्राज्य के भूगोल जो था, ज्योग्राफी जो थी, उससे संबंधित है। It deals with Akbar's administration, household, army, the revenues and the geography of his empire. यह समकालीन भारत में रहने वाले लोगों की परंपराओं और संस्कृति के बारे में समृद्ध विवरण भी प्रदान करती है। तो ये आप स्टेटमेंट ये वाले देख सकते हैं जो हमारा क्वेश्चन में था। तो ये रहा सी वाला जो हमारा ये कथन दिया हुआ है, ये बिल्कुल इससे मैच कर रहा है। इसके अलावा और क्या था इसमें, और क्या मिलता है? यह फसलों, पैदावार, कीमतों, मजदूरी और राजस्व जैसी विविध चीज़ों के बारे में सांख्यिकीय विवरण भी प्रदान करता है। यानी जो भी मतलब उससे रिलेटेड थी स्टैटिस्टिकल जो डिटेल्स होती हैं, मजदूरी, राजस्व, पैदावार कितनी हुई, फसल का क्या ब्यौरा रहा, जो डिटेल्स इनके सभी चीज़ों के बारे में वो भी इसमें मिलती है आईने अकबरी में। तो ये जो है हमारा इसमें ऑप्शन थ्री बिल्कुल करेक्ट है। तो डी स्टेटमेंट आप देख सकते हैं, ये भी हमें मिल गया है उसी में। तो ये जो पार्ट मैंने उठाया है कंटेंट का, ये मैंने एनसीईआरटी से लिया है और एनसीईआरटी से एज it is ही लाइनें आपकी पूछी जाती हैं। बस अंतर क्या होता है कि वो स्टेटमेंट्स के फॉर्मेट में पूछ लेते हैं अब, तो इसलिए आपको डिफ़िकल्ट लगता है। एक तरह से हम कह सकते हैं कि एक साथ ही चार चार क्वेश्चन कर लेते हैं। अब चार स्टेटमेंट दे दी तो मतलब चार क्वेश्चन का आंसर आपसे ले लिया, तो इसीलिए आपको ये टफ लगता है क्योंकि ये कम क्वेश्चंस में ज़्यादा जानकारी आपसे चाहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे पहले लघु चित्र किस पर किए गए थे? The earliest miniature paintings were done on.
तो इसमें हमें बताना है, ऑप्शन सेलेक्ट करने हैं कौन कौन से सही होंगे। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। देखो ये थोड़ा सा डाउटफुल है क्वेश्चन, इसका जो आंसर है डाउटफुल क्यों है? देखो हमसे पूछा गया अर्लीस्ट मिनिएचर पेंटिंग्स, यानी कि जो पहले सबसे पहले जो लघु चित्र होते थे, मिनिएचर होते थे, वो किस पर किए गए थे। अब देखो पहले की बात करें तो पहले तो ये चीज़ें ही अवेलेबल होती थी, ताड़, पाम लीफ या फिर बात करें लकड़ी, ये अवेलेबल होती थी। पेपर की प्रिंटिंग तो पहले स्टार्ट ही नहीं हुई थी, तो ये थोड़ा सा डाउटफुल है, लेकिन इसमें इंक्लूड किया गया है, ये ऑफिशियल आंसर है बल्कि सीटेट का, तो इसमें सी को भी इंक्लूड किया गया है। अब सी ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है जिसमें सी अवेलेबल ना हो, तो ये थोड़ा सा मुझे डाउटफुल लग रहा है क्वेश्चन। मेरे हिसाब से तो इसमें बी और डी होना चाहिए, क्योंकि पेपर की प्रिंटिंग तो आपको पता ही है बाद में स्टार्ट हुई थी, और पहले जब ये मिनीचर पेंटिंग्स हुई थी तो जब तो पेपर अवेलेबल भी नहीं होगा। और अगर बात करें बुक में तो बुक में भी यही दिया हुआ है, पेपर कहीं पेपर का जिक्र आज के जो आधुनिक है ना उसमें है पेपर का जिक्र। जैसे कि यहाँ पर देखो, लघु चित्रकला का विकास, छोटे आकार की पेंटिंग जो आमतौर पर कपड़े या कागज़ पर वाटर कलर में की जाती हैं, की जाती हैं से मतलब आजकल जो पेंटिंग्स की जाती हैं वो कपड़े या फिर कागज़ पर की जाती है। लेकिन यहाँ पर देखो अर्लीस्ट मिनिएचर की जो बात हो रही है, यहाँ पर गौर करो जरा सेकेंड लाइन में, प्राचीनतम लघु चित्र तालपत्रों या लकड़ी की तख्तियों पर किए जाते थे, यहाँ कोई पेपर का जिक्र नहीं है। तो इसके हिसाब से हमारा जो आंसर होना चाहिए बी और डी स्टेटमेंट होना चाहिए, लेकिन ऑफिशियल आंसर की में सी भी इंक्लूड किया गया है। अब ये पता नहीं किस आधार पर वो कहते हैं। तो लघु चित्र के बारे में और अगर बात करें तो अक्सर ये उपहार के रूप में आदान प्रदान किया जाता था और केवल कुछ विशेष सम्राट और उनके करीबी सहयोगियों द्वारा ही देखा जाता था। जो गिफ्ट के तौर पर ये मिनिएचर पेंटिंग्स मिलती थी वो कुछ करीब के लोग ही उनको देख सकते थे। तो ये खास बात थी इसकी, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुधारकों को आंदोलनों से सुमेलित कीजिए। तो ये कुछ लोग हैं जिनसे ये आंदोलन संबंधित हैं, इनको अगर मिलाएं तो आंसर देख लेते हैं हम। ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा। ए को हम मिला देंगे किससे? सतनामी से, यानी घासीदास सतनामी आंदोलन से संबंधित है। और पेरियार जो है ये आत्मसम्मान आंदोलन से संबंधित है। और डेरोजियो यंग बंग यंग बंगाल आंदोलन से संबंधित हैं। और लास्ट बचता है डी, ये हमारे अंबेडकर मंदिर प्रवेश आंदोलन से संबंधित है। ये हमने देखो पॉलिटी में भी पढ़ा था, वैसे ये हिस्ट्री का क्वेश्चन है, आंदोलन का, मूवमेंट का जो है। हिस्ट्री में हमने क्या देखा था, जो अंबेडकर थे उन्होंने दलितों को मंदिर में प्रवेश दिलाने के लिए क्या किया था, आंदोलन किया था, क्योंकि मंदिर मंदिर में प्रवेश दलितों को नहीं मिलता था। तो इससे भी आप इसको कर सकते हैं। तो इसमें अगर आपको ये डी वाला पता होता तो इसमें आप ये वाले सेकंड और फोर्थ में आपको फिर सेलेक्ट करना होता, इनको आप एलिमिनेट कर सकते थे।
तो ऐसे भी अगर आपको एक ऑप्शन आता है उसके आधार पर भी एलिमिनेशन के थ्रू आप इसको सॉल्व कर सकते हैं इस तरह के क्वेश्चंस को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किस प्रकार की समानता के उल्लेख किया गया है? Which of the following kinds of equality is mention in the preamble to the Indian constitution. देखो इसके लिए आपको ज़रूरी होनी चाहिए कि आप प्रस्तावना आपको कई बार पढ़ लेनी है, जैसे कि आपको उसमें जो इम्पोर्टेंट वर्ड्स हैं उनका आपको ध्यान रहे, क्योंकि प्रियम्बल के बारे में अक्सर क्वेश्चन कर लिया जाता है। तो इसमें जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा प्रतिष्ठा की समानता, इक्वालिटी ऑफ स्टेटस। अब देखो इसको आप अगर प्रियम्बल को देखेंगे, ये प्रस्तावना है आपकी, एग्जैक्ट मैंने लिख ली है यहाँ पर, तो इसमें अगर आप देखेंगे यहाँ पर प्रतिष्ठा और अवसर की समता, इसी की बात की गई है। तो इसमें हमसे पूछा है कि कौन सी समानता की, समता मतलब समानता ही होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन में हमें क्या दिया गया था, प्रतिष्ठा दिया गया था, बाकी तो थे नहीं। देखो इसमें प्रियम्बल में बाकी नहीं है, रोजगार, धन और आय की बात नहीं की गई है प्रियम्बल में, और अगर यहाँ पर अवसर भी होता तो वो भी हमारा सही होता। तो प्रतिष्ठा जो कि प्रियम्बल में है, ये ऑप्शन इसलिए हमारा सही हो जाएगा। बाकी जो वर्ड्स हैं इसमें, जैसे कि समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक गणराज्य, ये सभी वर्ड्स को एक बार कुछ मतलब दो तीन बार इनको पढ़ लेंगे तो आपको ध्यान रहेगा, क्योंकि इससे बहुत बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं प्रियम्बल से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन भारत में नगर निगम के बारे में सही है? Which of the following statements is true about municipal corporation in India. बात करेंगे हम नगर निगम की। नगर निगम ये आपका पॉलिटी से लिया गया है, तो क्लास सिक्स की पॉलिटी में ये आपको मिल जाएगा चैप्टर। तो लास्ट के कुछ चैप्टर्स हैं, हाँ, प्रशासन, अर्बन एडमिनिस्ट्रेशन जो चैप्टर है उसमें आपको एक क्वेश्चन मिल जाएगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड। वार्ड पार्षद निर्वाचित सदस्य हैं, ward councillor is an elected member. तो जब हमने चैप्टर किया था ये अर्बन एडमिनिस्ट्रेशन, तो उसमें मैंने आपको ये डिटेल में समझाया है, तो एक बार फिर भी थोड़ा सा इसके बारे में देख लेते हैं। वार्ड काउंसलर यानी निगम पार्षद जो होते हैं ये निर्वाचित होते हैं। तो देखो जो आपकी सिटी है, सिटी अलग अलग वार्डों में बटी होती है। मान लो सिटी है तो इसमें अलग अलग वार्ड, इस अलग अलग भागों में हमने इसे बांट दिया, छोटे छोटे इसके भाग कर दिए, इनको हम कहेंगे क्या, वार्ड। ये जो हर एक हिस्सा है हमारा, इसको हम वार्ड कहेंगे। अब जो एक वार्ड है इसके लिए एक मेंबर चुना जाता है, जिसको कि हम क्या कहते हैं, वार्ड काउंसलर कहते हैं। तो वार्ड काउंसलर जो होते हैं ये इलेक्ट होते हैं, यानी आप वोटिंग करते हैं उसके थ्रू ये चुने जाते हैं। तो ये ये जो शहरों में निर्णय लेने का काम होता है ये पार्षद ही निर्णय लेते हैं।
इसके अलावा देखो कुछ ऐसा भी स्टाफ होता है जो कि हम बात करें एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ होता है और कमिश्नर होता है। तो ये जो लोग होते हैं ये निर्वाचित नहीं बल्कि अपॉइंट होते हैं गवर्नमेंट के द्वारा। तो इन दोनों में अंतर आपको ध्यान रखना है। जो हमारा क्वेश्चन है इन दोनों से ही रिलेटेड पूछा गया है। तो देखो ध्यान रखेंगे, अपॉइंटमेंट और इलेक्टेड में डिफरेंस पता होना चाहिए। अपॉइंटमेंट मतलब जो गवर्नमेंट अपॉइंट करती है, इलेक्टेड मतलब जो जनता चुनती है। कमिश्नर और एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ अपॉइंटेड है, जबकि काउंसलर जो है, निगम पार्षद जो है, वो निर्वाचित होता है, इलेक्ट होता है। अब अगर क्वेश्चन में देखें तो आप इजीली इसको समझ पाएंगे। तो यहाँ पर देखो वार्ड पार्षद वाला जो जो स्टेटमेंट है वो सही है हमारा। इसमें देखो ये जो पहला स्टेटमेंट था, वार्ड आयुक्त एक निर्वाचित पद है, कमिश्नर की यहाँ पर बात हो रही है, जबकि कमिश्नर जो है अपॉइंटेड होता है, तो इलेक्टेड नहीं होता है, इसलिए हमारा ये एलिमिनेट हो जाएगा। Ward councillor elect the ward commissioner, और और जो कमिश्नर है उसको वार्ड काउंसलर नियुक्त नहीं करते क्योंकि गवर्नमेंट की तरफ से होता है, ना कि वार्ड काउंसलर की तरफ से। तो और इलेक्ट भी नहीं होता बल्कि अपॉइंट होता है commissioner. Administrative staff elect the ward commissioner, तो वार्ड कमिश्नर जो होता है कमिश्नर के बारे में ही है यहाँ पर भी, एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ नहीं करता इसको, और ये बेसिकली अपॉइंट होता है वो भी गवर्नमेंट के द्वारा। तो ऐसे एलिमिनेशन के थ्रू आप करेक्ट आंसर तक पहुंच सकते थे। सेकंड आंसर हमारा, सेकंड जो ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। अर्बन एडमिनिस्ट्रेशन में ये ये टॉपिक आपको मिल जाएगा। महिला रोजगार को बढ़ावा देने के लिए भारत में ऐसे कानू, कानून हैं जो 30 से अधिक महिला कर्मचारियों वाले संगठन के लिए ये सुनिश्चित करता है, करना अनिवार्य बनाते हैं कि वहाँ पर कौन सा चीज़ होनी चाहिए। क्रैश सेंटर होना चाहिए, सैनिटरी पैड वेंडिंग मशीन होनी चाहिए, महिला अध्यक्ष होना चाहिए या फिर परिवहन होना चाहिए कोई ना कोई। तो इसमें से क्या अनिवार्य बनाते हैं जो भारत में कानून है, तो इसका सही आंसर हम देख लेते हैं। सही आंसर इसका हो जाएगा option number one, creche centre. Creche centre क्या है इनके बारे में जान लेते हैं। देखो ये जो टॉपिक रिलेटेड है हमारा इक्वालिटी से रिलेटेड है, जो कि विमेंस वर्क के बारे में है। तो अब जैसे कि जो आ, मतलब अगर आ, आदमी से महिलाओं के काम की समानता अगर देखी जाए, इक्वालिटी देखी जाए, तो महिलाओं को बहुत सा आ, मतलब बहुत सारी डिफ़िकल्टीज फेस करनी पड़ती हैं, उनके ऊपर दोहरे काम का बोझ होता है, घर में भी काम करती हैं और दफ्तर में भी काम करना होता है, ऑफिस में भी काम करना होता है। तो ये अनिवार्य बनाया गया है महिलाओं के लिए कि जिससे उन पर काम का बर्डन थोड़ा कम रहे। तो कि जहाँ पर भी महिला कर्मचारी तीस से ज़्यादा होंगी वहाँ पर क्रेच सेंटर होने उनके लिए अनिवार्य हैं। तो ऐसे संगठनों को ये ज़िम्मेदारी लेनी होगी कि अगर आपके पास किसी कंपनी के पास अगर थर्टी महिलाएँ, महिला कर्मचारी हैं, उससे ऊपर हैं, तो उनको क्रेच सुविधाएं उपलब्ध करानी होंगी महिलाओं के लिए। तो क्रेच सेंटर बेसिकली होते हैं शहरों में बच्चों की देखभाल के लिए। छोटे बच्चे होते हैं जो कि जब तक स्कूल नहीं जाते हैं तो उनकी देखभाल करनी होती है, उसके लिए क्रेच सेंटर बनाए जाते हैं जो कि शहरों में मिलते हैं। शहरों में एक फैसिलिटी होती है बच्चों की देखभाल के लिए, चाइल्ड केयर सेंटर्स हम कहेंगे इनको। और ऐसे ही चाइल्ड केयर सेंटर्स गांव में भी होते हैं, जिनको कि हम कहते हैं आंगनवाड़ी, आंगनवाड़ी या बाल देखभाल केंद्र। तो गांव में बच्चों की देखभाल कहाँ पर होती है? आंगनवाड़ी सेंटर्स में। वहाँ पर उनको कुछ पौष्टिक आहार भी प्रोवाइड कराया जाता है। तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो बच्चों के लिए देखभाल की जाती हैं वहाँ पर। तो ये सरकार के कुछ सकारात्मक कदम हैं इक्वालिटी के लिए, महिलाओं के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। रोजा पार्क्स ने संयुक्त राज्य अमेरिका में किस विशेष आंदोलन की शुरुआत से बस में अपनी सीट छोड़ने से इनकार कर दिया था? तो ये इसमें बेसिकली पूछा गया है कि जब रोजा पार्क्स ने अपनी बस में सीट नहीं छोड़ी थी तो उससे फिर कौन सा आंदोलन यानी मूवमेंट स्टार्ट हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड, नागरिक अधिकार आंदोलन, क्योंकि वो एक नागरिक ही थी और अपने अधिकारों के लिए लड़ रही थी, तो एक तरह से सिविल राइट्स मूवमेंट उस टाइम पर स्टार्ट हो गया था। इसके बारे में थोड़ा और देख लेते हैं। अगर हम रोजा पार्क्स की बात करें तो ये एक श्वेत महिला थी वहाँ की, संयुक्त राज्य अमेरिका में। वहाँ पर ऐसी व्यवस्था थी कि अगर कोई गोरा व्यक्ति बस में बैठना चाहता है तो जो काला व्यक्ति है, अश्वेत कहते हैं बेसिकली उसको, तो उसको या तो पीछे की सीट पर बैठना पड़ता था या तो फिर उसको सीट छोड़नी पड़ती थी गोरे व्यक्ति के लिए। लेकिन रोजा पार्क्स ने क्या किया, इस चीज़ का विरोध किया, उसने सीट नहीं छोड़ी क्योंकि वो काम से थकार कर आई थी, घर जा रही थी। तो अब जब गोरा व्यक्ति आया तो उससे सीट छोड़ने के लिए कहा गया। ये घटना थी एक दिसंबर 1955 की, लेकिन उसने मना कर दिया कि मैं इस कंडीशन में नहीं हूँ कि मैं अपनी सीट छोड़ूँ और हम भी एक नागरिक हैं तो हमें भी ये अधिकार मिलना चाहिए। तो उसके इनकार से एक बहुत बड़ा आंदोलन शुरू हो गया। तो इसीलिए इसको सिविल राइट्स मूवमेंट कहा गया, क्योंकि सिविल यानी नागरिक जो हर कोई है जिस देश में वो रहता है उसको इक्वल राइट्स मिलने ज़रूरी हैं। तो इसके इस आंदोलन के बाद से एक बहुत बड़ा चेंज आया था। तो ये पहले आंदोलन देख लेते हैं। आंदोलन आंदोलन के बारे में अगर आपसे कोई पूछे ये किस बारे में था, तो 1950 के दशक में अमेरिका में शुरू हुआ एक आंदोलन जिसमें अफ्रीकी अमेरिकी लोगों ने समान अधिकारों और नस्लीय भेदभाव को समाप्त करने की मांग की। नस्लीय भेदभाव ये बेसिकली कहा जाता है जो ये रंग रूप के आधार पर होता है।
तो ये अफ्रीकी अमेरिकी को कहलाते थे क्योंकि इनके पूर्वज जो थे वो अफ्रीका के थे, जो कि अमेरिका में आकर बस गए थे, या फिर इनका हम कह सकते हैं तस्करी होती है ना लोगों की, लोग वहाँ से लेकर आए थे अफ्रीका से, तो फिर वो जब अमेरिका में बस गए इनके पूर्वज, अब जो वहाँ के बच्चे होंगे तो वो क्या कहलाए, अफ्रीकी अमेरिकी, क्योंकि उनका जन्म जो है अमेरिका में हुआ है, लेकिन वैसे जो उनकी जो नस्ल है वो अफ्रीकी है, तो इसीलिए वो अफ्रीकी अमेरिकी कहलाए। तो इसके बाद हुआ क्या कि इस आंदोलन के जो समाप्ति हुई वो ही नागरिक अधिकार अधिनियम से यह अधिनियम पारित किया गया उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में, सभी को समान समान अधिकार इसके बाद दिया गया। इसको आप बेसिकली हमारे यहाँ पर कास्ट सिस्टम से जोड़ सकते हैं। जैसे यहाँ पर कास्ट सिस्टम था ना, ऊंची और नीची जाति का, नीची जाति के लोगों को कुछ अधिकार नहीं था, वैसे ही वहाँ पर अश्वेत यानी काले लोगों को अधिकार नहीं था अमेरिका में। तो वैसे ही कुछ सिमिलर सिमिलैरिटी अगर देखें तो कुछ उसी से मिलती हैं हमारे कास्ट सिस्टम से। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, मीडिया के संदर्भ में एजेंडा सेट करना से क्या तात्पर्य है? What is implied by setting agenda in the context of media. तो बेसिकली संचार के माध्यमों को समझना, ये एक चैप्टर है क्लास सिक्स की पॉलिटी में, सॉरी क्लास सेवन्थ की पॉलिटी में है ये। तो उसमें आपको ये चैप्टर मिल जाएगा, वहाँ से आप इसके बारे में कंप्लीट जानकारी पा सकते हैं। तो इसका आंसर हमें बताना है कौन सा ऑप्शन सही रहेगा इसमें। इसमें सही आंसर जो रहेगा ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा। बेसिकली इसमें बात की गई है कि मीडिया को एक एजेंडा सेट करना चाहिए, मुद्दों की पहचान करना और इन जनता के सामने पहुंचाना। कैसे मुद्दों की पहचान करना कि जो जनता के पहुंच में आने लायक है, यानी कि जनता को जिनको समझने की ज़रूरत है, जानने की ज़रूरत है, वो मुद्दे जनता तक मीडिया पहुंचाए। मीडिया की ये जिम्मेदारी होनी चाहिए। इसी को कहा गया है एजेंडा सेट करना, कि कैसे, कौन से ऐसे मुद्दे हैं जिनको कि जनता के सामने लाना ज़रूरी है। जैसे कुछ चीज़ें होती हैं ना इनकी जागरूकता फैलाने वाली, आइए इनके बारे में कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। तो देखो, जो मीडिया जो जानकारी दिखाने योग्य है उस पर ध्यान केंद्रित नहीं करता है, जनरली आजकल ये माना जाता है, बल्कि जिसमें लोग रुचि लेंगे वह खबर दिखाते हैं। अब क्यों खबर वो दिखाते हैं जिसमें लोग रुचि लेंगे? क्योंकि ज़्यादा लोग देखेंगे ज़्यादा टीआरपी आएगी और उससे क्या होगा, उनके ऐड वगैरह भी ज़्यादा देखेंगे जाएंगे तो इनकम ज़्यादा होगी। बेसिकली आजकल जो मीडिया है इसी बात पर फोकस करता है, लेकिन इसीलिए कहा गया है कि मीडिया को एक एजेंडा सेट करना चाहिए जिससे कि वो उन जानकारी को जनता तक पहुंचाए जो कि जनता को जानने की ज़रूरत है। जैसा कि हम कहें कोला पेय के खिलाफ समाचार, मान लो अगर कोई ड्रिंक है या फिर कोई भी चीज़ प्रोडक्ट ऐसा है जिसमें कुछ हानिकारक केमिकल मिले हुए हैं या कोई हानिकारक चीज़ है जो कि जनता के लिए हानिकारक है, तो वो मीडिया को क्या करनी चाहिए, आइडेंटिफाई करके जनता को बतानी चाहिए कि हाँ ये आपकी सेहत को नुकसान पहुंचा सकती है। लेकिन होता क्या है कि आजकल मीडिया ऐसा कोई काम नहीं करता है।
क्योंकि उनको डर बना रहता है कई तरह की चीज़ों का। तो अगर देखो आपके स्कूल में कोई एनुअल एनुअल फंक्शन है और सेलिब्रिटी के रूप में अक्षय कुमार बुलाए जाते हैं उस फंक्शन में, तो उस फंक्शन के ऊपर ज़्यादा फोकस रहेगा मीडिया का, ना कि किसी ज़रूरी चीज़ के बारे में। तो कुछ खास विषयों पर ध्यान केंद्रित करके संचार माध्यम हमारे विचारों, भावनाओं और कार्यों को प्रभावित करता है और हमारा ध्यान उन मुद्दों की तरफ आकर्षित करते हैं। मान लो कोई एंटरटेनमेंट से रिलेटेड कोई न्यूज़ आप आपको वो दिखा रहे हैं और वो चीज़ नहीं दिखा रहे हैं जो आपके काम की है, जिस जिसके लिए आपको जानना ज़रूरी है, जब आप जागरूक हो सकते हैं, लेकिन आप एंटर वो एंटरटेनमेंट में ही आपका ध्यान बटाए रखते हैं, तो आप उन ज़रूरी चीज़ों पर ध्यान नहीं दे पाते हैं। तो इसमें क्या होता है कि हम जनता के तौर पर हम जागरूक इतने नहीं हो पाते हैं और आजकल भी जन जनता इतनी जागरूक नहीं हुई है। जो एडवर्टीज़मेंट आते हैं उनको देख कर के देख कर के हम प्रोडक्ट्स खरीद लेते हैं। जैसे कि मान लो कोई शैम्पू का ऐड है, वो कह देगा कि ये बाल झड़ना आपका रोक देगा इतने दिनों में, महीनों में, दो महीनों में। तो हम क्या करेंगे, हम उस ऐड को देख करके मतलब प्रभावित हो जाएंगे, उसी प्रोडक्ट को ख़रीद लेंगे। और हालांकि सच्चाई कुछ और होती है, वो बालों को फ़ायदा पहुंचाने के बदले और नुकसान कर देता है। तो इसीलिए कहा जाता है कि एजेंडा तय करे मीडिया, जिससे कि मीडिया जो है सही जानकारी जनता तक पहुंचा सके। तो कुछ सकारात्मक और नकारात्मक पहलू होने चाहिए मीडिया के पास, जब वो एजेंडा सेट करे कि किस तरह से हमें जानकारी जनता तक पहुंचानी है। सकारात्मक तो ये हो सकता है कि जो कोला पे को लेकर के कुछ नकारात्मक खबरें थी वो कवर करनी चाहिए, जो कि जनता के सामने कवर करने की ज़रूरत है, जनता को पता होना चाहिए। और नकारात्मक क्या है? नकारात्मक ये है कि स्वच्छ पेयजल जैसे बुनियादी मुद्दों पर इसने ध्यान नहीं देती है मीडिया, और फैशन वीक पर ध्यान देती है। तो एजेंडा तय करते समय मीडिया की जिम्मेदारी ये होती है कि वो जो ज़रूरी चीज़ें हैं उन पर जनता का ध्यान आकर्षित करे, ना कि ऐसी चीज़ों पर जो कि जनता ज़्यादा देखेगी, ज़्यादा पसंद करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत में धर्मनिरपेक्षता के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो चार कथन दिए हुए हैं इसमें और सही आपको बता रहे हैं कौन से कथन इसमें सही होंगे। धर्मनिरपेक्षता मैंने आपको अच्छे से पढ़ा दिया है पॉलिटी में, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो पढ़ लें। क्लास एट्थ की पॉलिटी में सेकंड चैप्टर आपका जो धर्मनिरपेक्षता से रिलेटेड है, सेक्युलरिज्म से रिलेटेड है, तो उसके बारे में आपको पूरी जानकारी क्लास एट्थ के सेकंड चैप्टर में मिल जाएगी। इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। अगर आप चैप्टर पूरा पढ़ लेते हैं ना तो ये क्वेश्चंस को आप खुद भी सॉल्व कर पाएंगे। तो ऑप्शन नंबर थ्री यानी कि बी और डी जो स्टेटमेंट्स हैं वो इसमें सही हो जाएंगी।
बी क्या है, भारतीय राज्यों को धर्म से एक सैद्धांतिक दूरी बनाए रखनी चाहिए। मतलब कि एक ऐसा डिस्टेंस होना चाहिए राज्य का धर्म से कि ना तो वो उसमें इंटरफेयर करे और ना ही बिल्कुल उसे इग्नोर करे। तो मतलब कि जब ज़रूरत हो तो उसमें इंटरफेयर भी करे और इग्नोर भी करे चीज़ों को। सी क्या है, सॉरी सी नहीं था इसमें, डी है। राज्य को एक धार्मिक समुदाय के दूसरे समुदाय द्वारा वर्चस्व को रोकने वाला माना जाता है। ये बात बिल्कुल सही है। मान लो अगर एक धार्मिक समुदाय दूसरे समुदाय का आ, को मतलब नुकसान पहुंचा रहा है या फिर दूसरे समुदाय का वर्चस्व बढ़ रहा है, मान लो कोई मेजोरिटी में कोई धर्म है और माइनॉरिटी में कोई धर्म है, यानी कि जिसकी लोगों की संख्या कम है, अगर मेजोरिटी वाले धर्म के लोग माइनॉरिटी यानी कम संख्या वाले धर्म के लोगों को कुछ परेशान करते किसी चीज़ से, तो उस चीज़ को भी रोकना राज्य का काम है। ऐसा नहीं है कि वो हस्तक्षेप अगर नहीं करेगा तो बिल्कुल हस्तक्षेप नहीं करेगा। अगर मान लो कोई प्रिंसिपल्स पर बात आती है, किसी तरह से लोगों की सेफ्टी पर बात आती है, तो राज्य उसमें हस्तक्षेप भी करता है। यानी कि बिल्कुल कठोर नियम नहीं है, एक तरह से हम कहेंगे फ्लेक्सिबल नियम है। जब ज़रूरत होती है तो राज्य दखल भी दे सकता है, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही दूर दूर रहेगा। तो बी और डी इसमें सही हो जाएगा। अब देखो धर्मनिरपेक्षता के बारे में थोड़ी सी जानकारी इसमें ले लेते हैं। राज्य का धर्म से पृथक्करण किया गया है, यानी कि राज्य को धर्म से अलग किया गया है, separation of religion from the state. क्यों सेपरेशन किया गया है? सेपरेशन इसलिए किया गया है जिससे कि दोनों शक्तियाँ क्या हों, अलग रहें और कोई ये ना कहे कि उस धर्म को ज़्यादा इंपॉर्टेंस मिल रही है। मान लो कि कोई नेता अगर किसी धर्म का बन जाता है, मान लो कोई हिंदू धर्म का नेता बन जाता है, तो वो तो देखो अपने ही धर्म को सपोर्ट करेगा। कोई मुस्लिम धर्म का नेता जब बन जाता है तो फिर वो अपने धर्म को सपोर्ट करेगा। तो इसीलिए राज्य का धर्म से पृथक्करण किया गया है कि जो राजनीति है उससे धर्म मिक्स ना हो और जो लोगों की स्वतंत्रता है वो उससे प्रभावित ना हो। तो जैसे कि हमारे मौलिक अधिकार है एक धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, right to freedom of religion. तो इसमें संविधान व्यक्तियों को उनके धार्मिक विश्वास और प्रथाओं के अनुसार जीने की स्वतंत्रता प्रदान करता है जैसा वे चाहते हैं। तो धर्म आ, मतलब स्वतंत्रता, सॉरी संविधान जो है स्वतंत्रता देता है लोगों को कि वो चाहे किसी भी धर्म को मानना चाहें, उनकी चाहे जैसी भी प्रथा हो वो उनको फॉलो करें, कर सकते हैं, जब तक कि वो किसी पर्सन को नुकसान नहीं पहुंचाती। अगर पर्सन को नुकसान पहुंचाती हैं तब तो राज्य एक्शन ले सकता है।
तो मतलब कि एक हद तक स्वतंत्रता दी गई है। तो राज्य को, धर्म को राज्य से अलग रखने की इसी अवधारणा को धर्मनिरपेक्षता कहा जाता है, यानी कि जो राज्य है वो धर्म में हस्तक्षेप नहीं करेगा, उसी को हम कहते हैं धर्मनिरपेक्षता। तो भारत में धर्मनिरपेक्षता को अपनाया गया है, मतलब कि सभी को कोई भी धर्म मानने की इजाज़त है। अगर आप अपना धर्म बदल कर कोई और धर्म अपनाना चाहते हैं तो आप अपना सकते हैं, कोई आपको रोकेगा नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज़, भारतीय संसद में उन्नीस सौ बावन से लेकर के 2019 तक निम्नलिखित में से किसके लिए आरक्षण था? The Indian India parliament had reservation from 1952 to 2019 for which of the following. इसमें हमसे बेसिकली पूछा है जिनको आरक्षण मिला हुआ था उनके बारे में, और टाइम पीरियड भी हमें बताया गया है। तो इसमें जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, ए, बी और डी। इसमें एक देखो पॉइंट समझने वाली बात है लेकिन कि जो ये आरक्षण मिला हुआ था, तो ये आरक्षण मिला हुआ था किसको? अनुसूचित जाति यानी कि शेड्यूल कास्ट को, जिन जिन्हीं चीज़ जाति कही जाती थी, और इसके अलावा एंग्लो इंडियन को, और इसके अलावा अनुसूचित जनजाति को, शेड्यूल ट्राइब आदिवासियों के बारे में जो हमने जाना था, तो इन तीनों को ये आरक्षण मिला हुआ था। अब इसमें से देखो एंग्लो इंडियन समुदाय का तो आरक्षण ख़त्म कर दिया गया 2019 से, लेकिन इनका अभी फिर से रिन्यू कर दिया गया है क्योंकि टाइम पीरियड जो था वो ख़त्म हो गया था जो संविधान में दिया गया था, लेकिन इनका फिर से कंटिन्यू कर दिया गया है, लेकिन एंग्लो इंडियन का ख़त्म कर दिया गया है क्योंकि अब इसकी ज़रूरत नहीं है। तो इसमें आंसर हो जाएगा ए, बी और डी, ऑप्शन नंबर थ्री। तो इसमें अगर हम बात करें तो जैसे चुनाव होते हैं तो आप देखो लोकसभा में आपको पता ही है, लोकसभा में जो सीटें हैं टोटल सीटें थी, पहले की बात कर रहे हैं हम, तो टोटल सीटें कितनी मानी जाती थी? पाँच सौ तिरालीस प्लस दो, यानी कि five forty three plus two, plus two का मतलब क्या है? एंग्लो इंडियन जो थे उनको राष्ट्रपति नामित करते थे, नामांकन उनका करते थे। तो अब ये अबोलिश कर दिया गया है जनवरी 2020 में, माना जाता है एक तरह से 19 का ही एक्ट जो है ये हमारा एक सौ चार, एक सौ चारवां संविधान संशोधन अधिनियम 2019 के द्वारा ये अबोलिश कर दिया गया है। तो इससे अब जो दो एंग्लो इंडियन राष्ट्रपति नामित करते थे वो अब ख़त्म कर दिया गया है, तो ध्यान रखेंगे इस चीज़ को।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारतीय, भारत का संघीय न्यायालय किसका पूर्ववर्ती है? Federal court of India is the predecessor of, किसका प्रेसिडर है, यानी कि आ, हम ये कहेंगे कि अब जो है वो किस नाम से है, तो इसका हो जाएगा option number one correct, Supreme Court of India, Bharat का सर्वोच्च न्यायालय। अब जो भारत का सर्वोच्च न्यायालय के नाम से जाना जाता है, ये पहले क्या था? फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया था। जब ब्रिटिशर्स थे उसी टाइम पर इसकी स्थापना हुई थी और ये पहले फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता था। तो बाद में इसका नाम क्या कर दिया गया? भारत का सर्वोच्च न्यायालय। तो यहाँ पर आप इसकी थोड़ी सी डिटेल दे सकते हैं। ये जो इस्टेब्लिश हुआ था, हुआ था 26 जनवरी 1950 को, और पहले ये, इससे पहले 1950 से पहले ये the federal court of India के नाम से था, जो कि था ये 1937 से लेकर उन्नीस सौ उनचास तक। तो it was earlier located in the chamber of princes in the parliament house. It move to its present building on Mathura road in New Delhi in 1958। तो ये मूव कब किया गया? मथुरा रोड दिल्ली में 1958 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 39 ए नागरिकों को प्रदान करने के लिए राज्य पर एक कर्तव्य रखता है। क्या प्रदान करने के लिए? इसका आंसर हमें देखना है कौन सा इसमें सही रहेगा। इसका ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा। ये आर्टिकल जो है हमारा संबंधित है कानूनी सहायता से। तो जो हमने आपराधिक प्रणाली पढ़ी थी, हमारी आपराधिक प्रणाली, ये चैप्टर आपको मिलेगा क्लास एट में। चैप्टर आपका क्लास चैप्टर सिक्स है, चैप्टर सिक्स या फिर सेवन है। तो हमारी आपराधिक प्रणाली, उसमें ये टॉपिक आपको मिल जाएगा, तो आप चाहें तो डिटेल में ही वहाँ से पढ़ सकते हैं। तो ये कानूनी सहायता से संबंधित है कि अगर कोई व्यक्ति वकील नहीं कर सकता, मान लो किसी पर केस किया गया है और वो अपने आप को आ, कह कह सकते हैं कि अदालत में प्रेजेंट करने के लिए एक बचाव पक्ष के लिए एक वकील होता है अपने बचाव के लिए, तो अगर वो इंसान गरीब है और वकील नहीं कर सकता है तो इसमें आ, हमारे देश के संविधान में ऐसा लिखा गया है इस आर्टिकल में कि सरकार उसको कानूनी सहायता देगी, सरकार की तरफ से एक वकील अपॉइंट होगा उस बचाव के लिए, उसके बचाव के लिए, जिसको हम कहते हैं बचाव पक्ष का वकील। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन नहीं, इसके बारे में थोड़ी डिटेल देख लेते हैं।
तो जब देखो कोई वायलेशन करता है लॉ का, उसके बाद पुलिस आती है, पुलिस गिरफ्तार करती है व्यक्ति को एफआईआर के बाद, पहले एफआईआर होती है उसके बाद गिरफ्तारी होती है जिस पर डाउट होता है। उसके बाद अदालत में मुकदमा चलता है और आरोपी है कि नहीं वो व्यक्ति, ये अदालत तय करती है ना कि पुलिस। तो इसमें संविधान 22 के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति को एक वकील के जरिए अपना बचाव करने का मौलिक अधिकार प्राप्त है। देखो ध्यान रखेंगे, अनुच्छेद 22 में क्या लिखा गया है कि प्रत्येक व्यक्ति को एक वकील करने का अधिकार है, मतलब वकील के जरिए बचाव का अधिकार है। और 39 में क्या दिया गया है कि अगर वो व्यक्ति वकील मुहैया मतलब वकील मुहैया करने में आ, सक्षम नहीं है तो सरकार की जिम्मेदारी है कि गरीबों की सहायता करेगी वकील उपलब्ध कराने में। दोनों में डिफरेंस समझना कि आर्टिकल 22 में क्या है और आर्टिकल 39 में क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2005 में न्यायमूर्ति राजेंद्र सच्चर समिति ने किस समुदाय के आर्थिक और सामाजिक मित्रीकरण की जांच की? तो ये इसमें देखना है हमें किस कम्युनिटी के लिए इन्होंने जांच की थी, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3, मुसलमान। तो जो मुसलमान हैं उनके तीनों पर्सपेक्टिव से, जैसे कि उनकी आर्थिक, सामाजिक जो उनकी स्थिति है वो कैसी है, उसके उससे रिलेटेड उन्होंने आंकड़े जो है जुटाए और वो प्रस्तुत किए। तो इसमें तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा, मुसलमान। तो ये जो कमेटी थी वो बनाई गई थी 2005 में, एक उच्च स्तरीय समिति का गठन किया गया था और इसके अध्यक्ष थे जस्टिस राजेंद्र सच्चर। तो इसने भारत में मुस्लिम समुदाय की सामाजिक, आर्थिक और शैक्षिक स्थिति की जांच की, मतलब कि एजुकेशनल जो स्टेटस है वो मुस्लिम का कैसा है, कितने बच्चे पढ़ते हैं, कितने बच्चे स्कूल छोड़ देते हैं और मतलब कहाँ कहाँ तक पढ़ाई करते हैं, सोशल स्टेटस उनका कैसा है, समाज में उनकी स्थिति कैसी है, या फिर फाइनेंशियल कंडीशन कैसी है उनकी, कितना आर्थिक स्तर है, कितने लोग कमाते हैं, रोज़गार में कितने लगे हुए हैं, इस तरह की रिपोर्ट बनाई इन्होंने। और इन्होंने ये डिटेल दी कि जो मुस्लिम समुदाय है उसमें 7 से 16 आयु के वर्ग के जो मुस्लिम बच्चे हैं इनकी स्कूली शिक्षा का औसत वर्ष अन्य धार्मिक समुदायों की तुलना में बहुत कम है। अन्य अल्पसंख्यकों की तरह, अल्पसंख्यक मैंने आपको समझा दिया है इस चैप्टर में, जो कि हमने बात करी थी हाशियाकरण को समझना। हाशियाकरण को समझना जो चैप्टर है क्लास एट्थ का, उसमें मैंने अल्पसंख्यक बता दिया था। जो जिस धर्म के लोग संख्या में कम होते हैं उनको हम क्या कहते हैं, अल्पसंख्यक कहते हैं। तो मुस्लिम रीति रिवाज और प्रथाएं कभी-कभी मुख्य धारा के रूप में देखने वाली चीज़ों से काफ़ी भिन्न होती हैं। तो इसको और डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो चैप्टर आप पढ़ सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कपड़ा उद्योग के संदर्भ में दादन व्यवस्था प्रणाली से क्या तात्पर्य है? ये पॉलिटी का क्वेश्चन है ये भी। तो देखो, जितना मैंने ऑब्जर्व किया है इसमें सोशल साइंस में सीटेट के लिए, इसमें पॉलिटी वाला पार्ट और जो ज्योग्राफी वाला पार्ट है इतना टफ नहीं होता है। अगर आप इसको थोड़ा सा पढ़ लें, बेसिक ही पढ़ लें और क्वेश्चन आंसर कर लें तो आपका काफ़ी अच्छे से तैयारी हो जाएगी। लेकिन जो हिस्ट्री है, हिस्ट्री का काफ़ी वास्ट सिलेबस है, तो वो आपको अच्छे से पढ़नी पड़ेगी। उसमें आपको चैप्टर्स भी ध्यान से पढ़ने पड़ेंगे और क्वेश्चंस भी ध्यान से पढ़ने पड़ेंगे, क्योंकि उसका सिलेबस काफ़ी ज़्यादा है। उसमें टॉपिक भी आपको याद नहीं रहेंगे कौन सा टॉपिक कहाँ से है, कौन से चैप्टर से है। जितनी हेल्प हो पाएगी मैं कर दूँगी। और हिस्ट्री में ज़्यादातर आपको टफ ही टॉपिक मिलेंगे, तो आप कोशिश करें कि पॉलिटी और ज्योग्राफी को और मजबूत बना लें, जिससे कि आपका कम से कम सेफ स्कोर आप स्कोर कर पाएँ। तो इसका आंसर देख लेते हैं, दादन व्यवस्था क्या है। ये ऑप्शन वन करेक्ट हो जाएगा। बुनकर को कच्चे माल की आपूर्ति करने वाला व्यापारी और उससे तैयार उत्पाद प्राप्त करता है। तो मतलब कि एक व्यापारी होता है जो कि बुनकर को कच्चा माल देता है और उससे फिर कपड़ा तैयार ले लेता है और उसको बुन, बुनाई के पैसे दे देता है, जो उसकी बुनने में लागत लगती है। बुनने में खैर माल तो उसने दिया था, लेकिन बुनकर की जो मेहनत होती है उसके वो पैसे देता है, जो कि बहुत कम होती है। तो फर्स्ट ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा। बेसिकली ये पूछा जाता है, ये हमें बताना होता है इसमें क्या है दादन व्यवस्था। तो दादन व्यवस्था क्या है, व्यापारी और बुनकरों के बीच की एक व्यवस्था है। तो ध्यान रखना है किस किस के बीच है और किस चीज़ से रिलेटेड है। तो इस इसमें क्या होता है, व्यापारी कच्चे माल की आपूर्ति करता है बुनकर को और फिर तैयार उत्पाद जो हो जाता है यानी कपड़ा, फिर उससे बुनकर से ले लेता है। तो इसमें एक तरह से बुनकर को नुकसान ही होता है, उनकी मेहनत लगती है और उस मेहनत के उनको पैसे भी नहीं मिलते हैं। व्यापारी को इतना फ़ायदा होता है कि कपड़ा ये कारखानों को बेच देते हैं और इस तरह बाज़ार में व्यापारी के पक्ष में अधिक काम होता है, व्यापारी को उसका अच्छा दाम मिल जाता है, जबकि वो बुनकर को लागत कम देते हैं इसकी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ चौरानवे में दक्षिण अफ्रीका में व्यवस्था में परिवर्तन के कारण किस प्रकार की सरकार का गठन हुआ? The change in the system in South Africa in 1994 led to the formation of which kind of government? ये भी पॉलिटी का क्वेश्चन है और गवर्नमेंट वाले चैप्टर से लिया गया है। इसमें जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर सही हो जाएगा, लोकतांत्रिक सरकार। इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो जो गवर्नमेंट चैप्टर है जो हमने क्लास सिक्स में पढ़ा था, उसमें ये आपको टॉपिक मिल जाएगा। तो अफ्रीकी राष्ट्रीय कांग्रेस और उनके नेता, तो नेल्सन मंडेला जो थे ये अफ्रीकी राष्ट्रीय कांग्रेस के नेता रहे हैं और रंग भेद के खिलाफ इन्होंने बहुत लंबे टाइम तक संघर्ष किया है। तो इसके बाद इन्होंने सफलता जब मिली तो ये उन्नीस सौ चौरानवे में मिली सफलता इनको।
और उसके बाद दक्षिण अफ्रीका एक लोकतांत्रिक देश बना। लोकतांत्रिक का मतलब मैं अच्छे से समझा चुकी हूँ गवर्नमेंट वाले चैप्टर में। लोकतांत्रिक का मतलब वही है कि जनता उसमें सर्वे सर्वा होती है और जनता का ही राज उसमें होता है। तो तब से सभी प्रजातियों को लोगों को बराबर माना जाने लगा। तो वैसे तो ये कहने की बात है, संविधान बन जाता है, संविधान में नियम लिखे जाते हैं, लेकिन सोसाइटी में, समाज में उतना महत्व उन बातों को नहीं दिया जाता है। बस कानून के डर से कुछ लोग फॉलो कर लेते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं असमानता कहीं ना कहीं बनी रहती है। तो ये असमानता के बारे में हमने पॉलिटी में बहुत जगह पर पढ़ा है, बहुत अच्छे से मैं समझा चुकी हूँ। आप उन सभी क्लासेस को देखें। अगर आप सीटेट में अच्छा स्कोर करना चाहते हैं, सोशल साइंस में एग्ज़ाम क्लियर करना चाहते हैं, तो मेरी क्लासेस आपके लिए बहुत यूज़फुल रहेंगी। मैंने कंटेंट के साथ साथ आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कराए हैं, हर चैप्टर के बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कराए हैं, जिससे कि आप अच्छे से समझ पाएंगे। आप, आपको ये भी पता चलेगा किस चैप्टर से कितने क्वेश्चन आए हैं और उस चैप्टर पर ज़्यादा फोकस कर पाएंगे जिससे ज़्यादा क्वेश्चंस देखने को मिले हैं। तो जिससे ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिलेंगे ना, उस चैप्टर को बहुत अच्छे से रट लेना, क्योंकि उसमें क्या होगा, उसमें ज़्यादा चांसेस रहेंगे आपके सक्सेस के। तो वैसे तो सभी चैप्टर्स में से क्वेश्चंस आते हैं, बहुत ही कम चैप्टर्स हैं जो कि सीटेट में छोड़े जाते हैं, और अब तो लगभग वन मंथ एग्ज़ाम्स चलते हैं ऑनलाइन, तो उसमें तो बहुत सारे क्वेश्चंस इनको चाहिए, तो हर चैप्टर से क्वेश्चंस आने की संभावना है। तो अच्छे से पढ़ लें और इन क्वेश्चंस को कर लें तो कहीं मार नहीं खाएंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब कर लें चैनल को, जिससे कि आगे के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। If you have any query then please ask me in comment section. तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। और वीडियो आपको अगर अच्छी लगी हो तो कमेंट भी कर दिया करो, तो मुझे भी तो पता चले कि किस तरह की क्वालिटी है, किस तरह का कंटेंट है और लोगों को पसंद आ रहा है कि नहीं। कमेंट करते हैं आप अगर तो अच्छा लगता है और थोड़ा मोटिवेशन मिलता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए stay connected and keep watching study more knowledge. Thanks for watching.